हेलो दोस्तों, मेरा नाम Pawan Gupta, team physics CLC Sikar. JEE advance की GuruNEETi वाले पार्ट में हमारी यूनिट नाइन की हम बात करेंगे, AC and MODERN PHYSICS। इसमें MODERN PHYSICS का वेटेज काफ़ी अच्छा खासा है। 2016 से लेकर के 20 तक के आए हुए क्वेश्चंस हम यहाँ डिस्कस करेंगे। और इन पिछले पाँच सालों के क्वेश्चंस अगर हम देखें, टोटल 21 क्वेश्चंस हैं, मतलब हर साल JEE Main Advanced में ऑलमोस्ट चार क्वेश्चन तो मिनिमम पूछे ही जाते हैं इस टॉपिक से। तो JEE Advanced के हिसाब से काफ़ी अच्छा वेटेज है, काफ़ी कुछ क्वेश्चन ईजियर साइड ही होते हैं इसके, कुछ अच्छे क्वेश्चन भी नो डाउट पूछे जाते हैं इससे। तो शुरुआत करते हैं इस GuruNEETi में हमारे फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का क्वेश्चन है। इसमें आपको प्लैंक्स कांस्टेंट डिटरमाइन करने के लिए एक मेटेलिक सरफेस को रेडिएट किया गया light of different wavelength. Emitted photoelectron energies were measured by applying stopping potential. बिल्कुल सही बात है, अपन अलग-अलग वेवलेंथ जब यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो एक सिंपल सा कंसेप्ट क्या होता है इसमें कि जब आप यहाँ पर किसी भी सरफेस पे लाइट इंसिडेंट करवाते हो तो उसकी कुछ पार्ट एनर्जी का किसमें कंज्यूम होता है, बाहर आने में, और बाकी जो है वो इलेक्ट्रॉन कंज्यूम करता है काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, अपने पास वो रिटेन कर लेता है। तो यहाँ पे E को अपन क्या लिखेंगे, H C by lambda is phi plus E V S. V S जिसको यहाँ we not बोला हुआ है, V S for stopping potential. तो यहाँ पे जब ऑब्जेक्ट पे आप लाइट इंसिडेंट करवाओगे, कुछ वहाँ पे फोटॉन्स निकलेंगे, उनको रोक, इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो निकले उनमें सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए जो आप पोटेंशियल लगाते हो that is called anode, जो यहाँ पोटेंशियल लगाओगे एनोड पे, वो नेगेटिव पोटेंशियल जो एनोड पे आपने लगाया उसको हम बोलते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो सिंपल सा यहाँ पे अब इन्होंने वी एस और लैम्डा के बारे में बात की और आपसे यहाँ पे क्या बात पूछी, इन्होंने पूछा आपसे प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू। तो यहाँ पे हम दो इक्वेशंस बना लेते हैं। एक बार हम पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर है ना, इसको एंगस्ट्रॉन्ग में कन्वर्ट कर देंगे, तो H C by lambda point three micro का मतलब होता है ten power minus six, okay, equals to phi plus E. Stopping potential कितना दिया है, two volt, first equation. Then इसके बाद H C upon point four ten to the power minus six is phi plus E into one, ये दूसरी इक्वेशन। अब आपको इसमें क्या बताना है, आपको इसमें बताना है एच, एच की वैल्यू। तो मैं क्या करता हूँ, इन दोनों इक्वेशंस को माइनस कर देता हूँ। तो एक बार हम माइनस करते हैं, एक बार तो जब इनको माइनस करोगे आप तो इक्वेशन वन माइनस टू क्या आ जाएगा आपके पास, H C upon ten to the power minus seven, है ना, और यहाँ लिखो one by three minus one by four E two minus one, simple, बस इसको सॉल्व कर लें तो H C one by three minus one by four, four by minus three upon twelve into one point six ten to the power minus nineteen ten to the power minus seven, ठीक है। तो एच कितना हो जाएगा इस केस में, H will be one point six ten to the power minus nineteen into ten power minus seven upon into twelve divide by C three into ten to the power eight. तो ये इजी कैलकुलेशन है, देखो कैलकुलेशन वाला पार्ट भी इजी है। तो यहाँ पे ही आ जाएगा फोर, तो six point four into ten to the power ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सिक्स और एट, तो minus thirty four, minus thirty four joule into second. तो ये आपके पास एच की वैल्यू। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, सिंपल सा आपको यहाँ इक्वेशंस, दो इक्वेशन बनानी है और उसके बाद आपको एच की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। यहाँ पे जो डेटा हमें कलेक्ट होता है उससे हम प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू भी फाइंड करते हैं। ओके बच्चों, नोट करें यहाँ तक अपना फर्स्ट क्वेश्चन ये। बच्चों हमारा अगला सेकंड क्वेश्चन आता है। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला है highly excited states for hydrogen like atoms. Hydrogen like atom जिनमें एक इलेक्ट्रॉन होता है बस, है ना, बाकी अगर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है तो पहले आप उनको बाहर निकाल दो, उसके बाद जब एक इलेक्ट्रॉन बच जाए तो वो एटम जो भी होंगे जिसमें केवल एक इलेक्ट्रॉन बचेगा उनको हम बोलेंगे हाइड्रोजन लाइक एटम्स, ठीक है। तो उनकी जो हाईली एक्साइटेड स्टेट्स जो होगी, है ना, जब इलेक्ट्रॉन को आप उनमें हायर ऑर्बिट्स में लेके जाओगे with nuclear charge Z E defined by their uh, principal uh, quantum number n where n greater greater than one, मतलब जो वन से काफी बड़ा नंबर होना चाहिए n, ऐसा नहीं कि आप n से केवल वन से केवल टू थ्री फोर तक लेके आ रहे हो, ऐसा नहीं, वन से काफी ज्यादा हाई क्वांटम नंबर की स्टेट्स में आप लेके जाओगे वहां पे उस n का जो हाई ऑर्डर होगा वहां पे हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या बोल रहे हैं कि relative change in radius, relative change in radius, relative change in energy, और तो एनर्जी और रेडियस के यहाँ पे अपन चेंज की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो एक बार हम देखेंगे कि क्या यहाँ आएगा। तो देखो रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, R equals to R naught N square by Z. अगर एन की वैल्यू बहुत ज्यादा, देखो रिलेटिव चेंज आप कैसे निकालोगे, रिलेटिव चेंज का मतलब होता है डेल्टा आर अपॉन आर, ठीक है। तो delta R upon R relative change होता है, कैसे कैलकुलेट करेंगे, आर एनथ ऑर्बिट ले लेता हूं, minus N minus one orbit upon R N, ठीक है। तो इस केस में आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है वो इस केस में अपन बात कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा अपने पास एन स्क्वायर, बाकी are not by Z तो कट जाएगा ना, minus of n minus one square, क्योंकि यहाँ से आप देख सकते हैं R is directly proportional to N square, ठीक है। और अच्छा, पहली चीज तो देखो रिलेटिव चेंज में जब आप रिलेटिव चेंज निकालोगे तो ऊपर भी आप जब यहाँ, अ, चाहो तो आप कॉमन लेके लिख सकते हो are not by Z, और उसी तरह से यहाँ पे भी आप लिखोगे R naught by Z N square, तो are not by Z तो कट जाएगा। इसका मतलब रिलेटिव चेंज जो है रेडियस का उसमें जेड तो नहीं आएगा ना, तो ये जेड के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा है। फर्स्ट ऑप्शन तो वैसे सही है, चलो दूसरा सही नहीं वो चेक करना पड़ेगा, तो उसके लिए अब मैं यहाँ पे इस होल स्क्वायर को खोलता हूँ, तो N square minus N square minus N plus two N upon N square. तो इस केस में हमारे पास यहाँ पर ये कितना आ जाएगा, two N minus one upon N square. इसमें से मैं एन को बाहर निकालता हूं तो ये आ जाएगा two minus of one by N upon N square. तो इस केस में आएगा हमारे पास, तो ये आ जाएगा two minus of one by N upon N. अब इस केस में देखें आप यहाँ पर एन जो है या एन स्क्वायर कॉमन ले लेते चलो अपन, तो एन स्क्वायर कॉमन लेंगे तो उस हिसाब से अपना यहाँ पे भी खैर एन अगर काफ़ी ज़्यादा है, एन अगर काफ़ी ज़्यादा तो वन बाई एन तो काफ़ी छोटा हो जाएगा ना, तो मेरे पास आंसर फाइनली क्या बचेगा, टू बाई एन। अब टू बाई एन जब बच रहा है it means delta R upon R जो है वो एन की इनवर्स डिपेंडेंसी पे आ रहा है। ये two minus one by N, देखो एन काफ़ी बड़ा है ना तो वन बाई एन तो बहुत छोटा है, तो two minus one by N को ऑलमोस्ट आप टू लिख सकते हो, तो आपका आंसर हो जाएगा टू बाई एन। तो यहाँ पे जो रिलेटिव डिफरेंस है, रिलेटिव चेंज है, वो एन पे डिपेंड कर रहा है। Then उसके बाद ये बोल रहे हैं एनर्जी का चेंज, तो एनर्जी का चेंज के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एनर्जी होती है हमारे पास E naught Z square upon N square. अब रिलेटिव चेंज इन एनर्जी अगर आप निकालोगे तो अगेन वही delta E upon E, Z तो वापस कट जाएगा ना, ई नॉट जेड तो ई नॉट जेड स्क्वायर ऊपर आएगा, ई नॉट जेड स्क्वायर नीचे आएगा, वो कटेगा, तो फाइनली आपके पास क्या बचेगा, वन अपॉन एन स्क्वायर। अब देखा यहाँ एन जब बढ़ेगा तो यहाँ वैल्यू की बात कर रहे हैं अपन, तो एन माइनस वन पहले लिखना पड़ेगा आपको, है ना, तो इस केस में आपका एन माइनस वन पहले आ जाएगा, उसका square one minus N square upon N square, ये आ गया। अब इसके बाद जो है आपको मैथमेटिक्स सॉल्व करनी है, तो इसको सॉल्व करते हैं अपन। ये कितना आएगा, N square minus of N minus one square upon n minus one square, ठीक है। फिर इसके बाद आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, एन स्क्वायर से एन स्क्वायर खत्म हो जाएगा, one minus two n, sorry minus है ना, तो टू एन माइनस वन आ जाएगा, तो two n minus one upon, फिर इसमें क्या आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा n minus one again whole square, ठीक है। वापस आप क्या करेंगे, एन स्क्वायर को एन को बाहर निकाले, कॉमन लें, तो यहाँ से आप एन बाहर निकालोगे तो कितना आ जाएगा, two minus of one by n. यहाँ से आप एन स्क्वायर कॉमन निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, one minus one by n का स्क्वायर। अब देखो वन बाई एन तो काफ़ी छोटी क्वांटिटी है ना, उसको तो आप इग्नोर कर दो, तो ये टू बाई वन बचेगा और सिंपल एक एन से एक एन कट जाएगा। तो अगेन यहाँ पे भी आपका जो ऑर्डर बचेगा वो एन की इनवर्स डिपेंडेंसी आ रही है, इसका मतलब आपका फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट है। अप्रोक्सीमेशन लगेगा क्योंकि एन एक से काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पे आपका ये सेकेंड क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। ओके बेटा, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम बच्चों, हम बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला है कि आइसोटोप हैविंग मास दिस, ये किसका आइसोटोप है, बोरॉन का। तो mass this undergoes beta decay to carbon, तो बोरॉन जो है वो कार्बन में के डीके होता है और इस दौरान कार्बन जो है वो एक्साइटेड स्टेट में आपको मिलता है और उसकी एक्साइटेड स्टेट जो है वो ग्राउंड स्टेट से कितना होती है, 4.041 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट अबव। मतलब नॉर्मल स्टेट्स के मुकाबले जो एनर्जी रिलीज हुई होगी उस रिएक्शन में, डीके रिएक्शन में, उसका कुछ पार्ट कार्बन न्यूक्लियस अपने पास रख लेगा। इस एनर्जी की वजह से उसके न्यूक्लियॉन्स की एनर्जी बढ़ जाएगी, है ना। न्यूक्लियॉन्स जैसे इलेक्ट्रॉन्स की एक्साइटेड स्टेट होती है ना, वैसे ही न्यूक्लियॉन्स की भी एक्साइटेड स्टेट होती है। तो यहाँ पे जो न्यूक्लियस मिलेगा, इसके न्यूक्लियॉन्स के पास नॉर्मल स्टेट के मुकाबले ज्यादा एनर्जी है, इसीलिए हम इस न्यूक्लियस को बोलेंगे एक्साइटेड न्यूक्लियस, है ना। फिर जैसे इलेक्ट्रॉन्स जब ग्राउंड स्टेट में आते हैं वो एनर्जी इमिट करते हैं, वैसे ही जब न्यूक्लियॉन्स भी ग्राउंड स्टेट में आते हैं वो भी एनर्जी इमिट कर रहे हैं। तो यहाँ पे पहले तो एक बार रिएक्शन लिख देते हैं हम, क्या बनेगी, फाइव बी ट्वेल्व, तो ये डीके हुआ किसमें, आपके पास सिक्स सी ट्वेल्व में। सिक्स सी ट्वेल्व जब बनेगा तो यहाँ पे कौन सा डीके हो रहा है, इसका मतलब माइनस वन ई जीरो, मतलब ये बीटा माइनस डीके है। एक एंटी न्यूट्रिनो निकला होगा और साथ में कुछ एनर्जी निकली होगी। अब इस इक्वेशन की क्यू वैल्यू कैसे निकालेंगे बेटा आप, क्यू वैल्यू के लिए आपको मास डिफेक्ट निकालना पड़ेगा, delta M into C square. Delta M यहाँ पे देखो आपको मास दिया हुआ है, आ, मास किसका, पहले बोरोन के मास में से आप कार्बन का मास और आपको माइनस करना है, ठीक है, और साथ में इलेक्ट्रॉन का मास भी आपको माइनस करना है, ये फाइनल मास और इनिशियल मास। तो इसको माइनस करके सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे आप, कितना आएगा 12.014। कार्बन का मास सिंपल 12 एम यू ही होता है ना भाई, एक एम यू अपन डिफाइन ही तो ऐसे करते हैं, सी सिक्स ट्वेल्व का वन बाई ट्वेल्थ पार्ट, तो इसका मतलब 12 हो जाएगा कार्बन का मास। और इस केस में तो यहाँ पे जो हमारे पास ये पार्ट आएगा, ये आ जाएगा 12 प्लस इलेक्ट्रॉन का मास कितना दिया हुआ हमें, यहाँ पे बीटा पार्टिकल जो है जब वो निकलेगा तो इस केस में आपको बीटा पार्टिकल की एनर्जी के बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो नहीं है। वैसे भी इलेक्ट्रॉन का मास काफ़ी कम है ना, नहीं दिया हुआ तो आप इसको ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल जीरो मान लो, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का मास वैसे भी एक एम यू के मुकाबले तो काफ़ी कम ही होता है। तो ये कितना लॉस हो रहा है, into C square, C square का वैल्यू कितना दिया हुआ है 931.5, ठीक है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, अपॉन सी स्क्वायर, तो, तो कन्वर्जन वाली बात है। अब इसमें जब आप सॉल्व करेंगे बेटा तो आपको यहाँ पे आंसर मिलेगा point zero one four into nine thirty one point five. Solve करने पे जो आपका आंसर यहाँ पे आएगा that will be thirteen point zero one four, तो ये आ जाएगा thirteen point zero one four, zero one four mega electron volt. तो इस केस में zero one four mega electron volt इतना आ गया आपके पास रिलीज्ड एनर्जी। अब रिलीज्ड एनर्जी में से देखो उसने कार्बन ने ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाने के लिए कितनी एनर्जी ली होगी, 4.014। तो इसमें से 4.014 तो किसने चुरा लिया, कार्बन ने चुरा लिया। चुरा लिया मतलब जो एनर्जी रिलीज हुई, वैसे देखा जाए तो वो एनर्जी काइनेटिक के फॉर्म में मिलती है ना, काइनेटिक के फॉर्म में मिलती तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी ये इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाता, क्यों, इसका मास कम है, उसको तो कम एनर्जी मिलती, तो उसने पहले से कुछ हिस्सा चुरा लिया है ना। अब जो एनर्जी बची, कितनी एनर्जी बची, यहाँ बचेगी 9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये जो 9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी बचेगी, यही बची हुई एनर्जी बाद में इसमें और इसमें काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में डिवाइड होगी रेशियो वाइज, है ना। तो अब हमें पता है कि मेजर पार्ट जो है इलेक्ट्रॉन रखता है एनर्जी का, लेकिन 100% भी नहीं रखता है, ये तो कंफर्म है। लेकिन इसका मास जो है वो काफी हल्का है कार्बन के मुकाबले, इसलिए हमें मान सकते हैं कि ऑलमोस्ट 99.9% तो इसी के पास है एनर्जी। तो ये 9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट या तो पूरी इलेक्ट्रॉन के पास होगी, या फिर अगर मान लो इलेक्ट्रॉन को हमें पता है कि एग्जैक्ट 9 नहीं मिलेगी, थोड़ी बहुत तो काइनेटिक इसको ही मिलेगी, तो फिर आप उसको फिर 8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी बोल सकते हो। मतलब ये 9 से जस्ट थोड़ा सा कम आएगा, तो आप या तो राउंड फिगर करके 9 बोल दो या फिर 8 बोल दो। तो यहाँ पे दोनों आंसर पॉसिबल है, इससे ज़्यादा पॉसिबिलिटी जो है वो 9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की है, बट यहाँ 8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी पॉसिबल है। ओके, तो ये आपका यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन जो है वो पॉसिबल, ये 9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका प्रॉपर आंसर। ओके बेटा, लिखें यहाँ तक इसको। बच्चों अगला फोर्थ क्वेश्चन, इसमें बात करेंगे hydrogen atom is in ground state is radiated by light of wavelength 970 angstrom और एस सी बाई ई की वैल्यू आपको इतना लेना है, तो आपको ये बताना है कि ground state and the ground state energy of hydrogen is minus thirteen point six, तो number of electric number of line present in the emission spectrum कितना होगा। देखो यहाँ पे आपको 970 एंगस्ट्रॉम अगर आपको वेवलेंथ गिवन है तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कितना एनर्जी जो है आपने उसको दी, तो इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी हम यहाँ निकालते हैं एच सी बाई लैम्डा। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन वोल्ट मीटर में दिया हुआ है ना आपको, तो अपन डायरेक्ट इसको 12,400 यूज कर लेते हैं। 12,400 इलेक्ट्रॉन वोल्ट into angstrom upon 970 angstrom, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपको यहाँ से जो एनर्जी की वैल्यू मिलेगी that will be 12.75, approximation में 12.75 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इतनी एनर्जी जो है वो फोटोन की है। अब हमें पता है कि हाइड्रोजन के लिए फोटोन जो है वो ये जो गैप होता है 12.75 का, देखो ये होता है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, ये होता है 3.4, फिर इसके बाद आता है अपने पास 1.51, फिर उसका आता है 0.85 माइनस में। तो जो 12.75 का गैप होता है वो 12.75 का गैप इसको कहाँ लेके चला जाएगा, 12.75 के गैप की वजह से ये जो इलेक्ट्रॉन जाएगा वो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके जाएगा ग्राउंड स्टेट से कौन सी स्टेट में, फोर्थ स्टेट में। तो इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन होगा n equals to one two four. जब यही वापस ग्राउंड स्टेट से वापस जब वो, अ, सॉरी एक्साइटेड स्टेट से वापस वो ग्राउंड स्टेट में आएगा तो वो कितने तरीके से आ सकता है, डायरेक्ट भी आ सकता है या तो, या फिर वो तीन टुकड़ों में आ सकता है, 1 2 3, या फिर उसकी पॉसिबिलिटी और क्या है, वो डायरेक्ट ऐसे आ जाए और फिर एक बार में ऐसे आ जाए, या फिर दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, वो ऐसे आ जाए और ऐसे आ जाए। भाई जाने का तो रास्ता सिंपल होता है कि जाता हमेशा वो एक बार में ही है, लेकिन जब वापस आता है तो वो टुकड़ों में भी आ सकता है। तो कितनी अलग-अलग वेवलेंथ है, 1 2 3 4 5 और 6, 6 अलग-अलग वेवलेंथ। इसके लिए डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है आपके पास, n into n minus one by two, number of wavelength जो मैक्सिमम इमिट हो सकती है वो कितनी हो जाएगी, यहाँ पे एन की वैल्यू है 4, 4 minus one by two that is 6। तो इजीली आपका यहाँ पे आपके इंटीजर में क्या आंसर आ जाएगा, नंबर ऑफ लाइन पूछा है दैट इज 6। ओके बेटा, इजी क्वेश्चन है, नोट करें। बच्चों हम आते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको क्या बोला है, electrostatic energy of Z protons uniformly distributed throughout spherical nucleus of radius R is. जो प्रोटॉन्स है ना, इसको ही माना है कि वो न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस को एक सॉलिड गोला माना हुआ है, उसमें प्रोटॉन का यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन माना है। किस तरह से, जैसे मान लो कि न्यूक्लियस है, इसमें थ्रू आउट प्रोटॉन का जो चार्ज है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो यहाँ पर जो इस स्फेयर की टोटल एनर्जी होगी, इसकी रेडियस अगर आर मान लें, तो इस स्फेयर की जो एनर्जी होगी इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी, उसके लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको दिया हुआ है, क्या वैल्यू गिवन है फॉर्मूला में, E is Three by five Z Z minus one E square divide by four pi epsilon naught R, ठीक है। ये आपको वैल्यू गिवन है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी की। फिर इन्होंने बोला है कि measured mass of neutron, hydrogen one H one means proton, nitrogen and oxygen, उसके मासेज आपको गिवन है। फिर आपको इनके लिए बोला है कि रेडियस जो है दोनों नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की वो सेम है, ठीक है। वन एटॉमिक मास कितना एनर्जी के इक्वल है वो आपको गिवन है। अ, फिर यहाँ पे E square upon four pi epsilon naught की वैल्यू आपको one point four mega electron volt F M given है। Assuming that the difference between the binding energy of this and this is due to the electrostatic energy, the radius of nucleus. तो इन्होंने बोला है कि दोनों की जो बाइंडिंग एनर्जी उसका जो डिफरेंस है वो डिफरेंस प्योरली इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी की वजह से ही है। तो आपको बताना उनकी रेडियस क्या होगी। तो चलो इस क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, है ना, एक दो कंसेप्ट को मिक्स करके बनाया गया है। चलो इस क्वेश्चन पे आते हैं अब। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो ये देखना होगा कि इन दोनों न्यूक्लियस के लिए जो आपके पास एक न्यूक्लियस तो कौन सा है, एक न्यूक्लियस आपके पास है कार्बन और दूसरा कौन सा है नाइट्रोजन। तो दोनों की रेडियस सेम है, मैं मान लेता हूं आर, है ना। ये है मेरे पास सिक्स, सी ट्वेल्व और दूसरा है सेवन सी, सॉरी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। तो यहाँ पे एक तो है मेरे पास सेवन एन फिफ्टीन, तो सेवन एन फिफ्टीन और दूसरा है मेरे पास एट ओ और ये कितना है मेरे पास एट ओ फिफ्टीन, ठीक है। तो अब इसमें सबसे पहले हमें दोनों की बाइंडिंग एनर्जी निकालनी होगी। कैसे निकालेंगे बेटा? बाइंडिंग एनर्जी इसके लिए ई वन कितना हो जाएगा, mass defect delta M into C square. जब आप यहाँ पे मास डिफेक्ट निकालेंगे तो आपको नंबर ऑफ प्रोटॉन, न्यूट्रॉन का मास और न्यूट्रॉन का नंबर कितना है आठ, सात क्या है प्रोटॉन का नंबर, तो प्रोटॉन के मास से मल्टीप्लाई करो, माइनस ऑफ मास ऑफ, ये यहाँ नाइट्रोजन है, सॉरी, तो नाइट्रोजन का मास यहाँ आपको यूज करना है, तो mass of nitrogen into C square, ठीक है। अब आपको न्यूट्रॉन का मास, प्रोटॉन का मास और नाइट्रोजन का मास, तीनों मासेस गिवन है, उसको सॉल्व करेंगे हम तो जो मास डिफेक्ट आएगा, है ना, ये सारा डेटा जब आप यहाँ पुट करेंगे तो मास डिफेक्ट आएगा point one two three nine nine, है ना। ये कैलकुलेटिव पार्ट मैंने ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ है, point one two three nine nine into C square, ठीक है, ये आ जाएगा। ये तो ई वन। इसी तरह से जब आप दूसरी एनर्जी फाइंड करेंगे, दूसरी एनर्जी कौन सी हमारे पास, जो ऑक्सीजन का न्यूक्लियस है, तो इसके लिए ई टू क्या हो जाएगा, delta M into C square. इसके लिए क्या आएगा मेरे पास, एट तो क्या है इसमें प्रोटॉन है, फिर इसके बाद सेवन क्या है इसमें न्यूट्रॉन है, फिर इसके बाद आप मास ऑफ ऑक्सीजन वो माइनस करोगे इनटू सी स्क्वायर। जब आप इस डेटा को पुट करके सॉल्व करोगे तो इसका जो आपके पास डेल्टा एम आएगा वो आएगा point one two zero one nine, तो point one two zero one nine into C square. Question में क्या बोला है कि इनकी बाइंडिंग एनर्जी का डिफरेंस, डिफरेंस ऑब्वियसली बात है ई वन ज्यादा आएगा ना, तो यहाँ पे डेल्टा ई जो बाइंडिंग एनर्जी का डिफरेंस आ रहा है वो आएगा E one minus E two, तो point one two three nine nine minus of point one two zero one nine into C square, ये आ गया। जब आप इसको सॉल्व करेंगे सी स्क्वायर की वैल्यू नाइन थर्टी वन जब आप यहाँ पुट करेंगे, ठीक है, तो आपके पास ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू आपके पास आ जाएगी three point five three five nine, okay, और ये आ जाएगा आपके पास मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। इतना एनर्जी का डिफरेंस यहाँ है। अब इन्होंने बोला कि जो बाइंडिंग एनर्जी का डिफरेंस है वो प्योरली इस एनर्जी के डिफरेंस की वजह से आ रहा है, तो यहाँ भी डिफरेंस, अब देखो यहाँ तो जिसके लिए Z ज्यादा उसके लिए E की वैल्यू ज्यादा, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी, ये बाइंडिंग एनर्जी का डिफरेंस है B लिख दिया। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी का डिफरेंस के लिए मैं E use कर लेता हूँ सिंबल, तो ये क्या हो जाएगा E for oxygen और ऑक्सीजन एटम और माइनस ई नाइट्रोजन। तो देखो बाकी सब चीजें तो सेम है, three by five E square four five epsilon naught R Z Z minus one, है ना, यही है ना। अब यहाँ Z जो है ऑक्सीजन का कितना है एट, तो ये आ जाएगा eight minus one minus of seven into seven minus one, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे three by five E square upon four pi epsilon naught R, और ये हो जाएगा eight into seven fifty six minus ये हो जाएगा सेवन इंटू सिक्स फोर्टी टू, तो ये आ जाएगा फोर्टीन। और फिर जब आप E square upon four pi epsilon naught की वैल्यू आपको गिवन है, E square upon four pi epsilon naught की वैल्यू जब आप यहाँ पुट करेंगे, जो कि आपको one point four four mega electron volt F M दिया हुआ है, तो वो वैल्यू डालने से आपका यहाँ जो आंसर बनेगा ये बनेगा twelve point zero nine six R M E V into F M, ये आ जाएगा। अब ये दो चीजें हमने सॉल्व कर ली है ना। अब इन्होंने क्वेश्चन में क्या बोला बेटा आपको, इन्होंने क्वेश्चन में ये बोला है कि जो ये डिफरेंस आ रहा है बाइंडिंग एनर्जी का, ये प्योरली इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी की वजह से है, है ना। इसका मतलब बाइंडिंग एनर्जी का डिफरेंस और इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी का डिफरेंस इक्वल होना चाहिए, है ना। तो ये डिफरेंस इक्वल होने के लिए इन्होंने हमें डेटा दिया हुआ है three point five three five nine mega electron volt, sorry binding energy इधर लिख देता हूँ, इधर मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक लिख देता हूँ। इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी का डिफरेंस कितना आ रहा है मेरे पास, twelve point zero nine six upon R mega electron volt F M. तो एम ई वी से एम ई वी कट जाएगा, ये आर की वैल्यू कितनी बच जाएगी twelve point zero nine six upon three point five three five nine. इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर जो आएगा और एफ एम आ जाएगा, सॉल्व करने पे आपका आंसर आएगा थ्री पॉइंट फोर टू फर्मी। तो ये रेडियस ऑफ न्यूक्लियस आपको इजीली यहाँ से मिल जाएगा। क्या करना था बच्चों इसमें, वापस मैं समराइज करता हूँ। आपको यहाँ पे दो न्यूक्लियस के लिए सबसे पहले बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है दोनों की, उसका डिफरेंस निकालना है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। नया कंसेप्ट इन्होंने यूज किया कि जो ये डिफरेंस है वो इस इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी के डिफरेंस के इक्वल है। तो सिंपल ये अलग से चीज कैलकुलेट करके उन दोनों को इक्वल करके आपको एक कैलकुलेशन करनी है। हाँ, कैलकुलेटिव पार्ट जरूर यहाँ पे है, आपको कैलकुलेशन में बिल्कुल एक्यूरेसी रखनी है, क्योंकि आंसर भी जो है वो काफी इन्होंने पॉइंट्स में पूछे और काफी पास पास भी दिए हुए हैं, है ना। सारे ऑप्शन जो है वो थ्री से फोर के बीच में या थ्री और फोर के आसपास ही है, तो यहाँ कैलकुलेशन आपको एकदम एक्यूरेट रखनी पड़ेगी। ओके बच्चों, तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है, नोट करें आप। बच्चों हमारा नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन आता है, सिंगल चॉइस क्वेश्चन है। इसमें आपको एक न्यूक्लियर लेबोरेटरी में एक मटेरियल, रेडियो एक्टिव मटेरियल जिसकी हाफ लाइफ एटीन डेज है, उसको प्रिपेयर किया गया है। प्रिपेयर करने के जस्ट बाद जब मटेरियल प्रिपेयर हुआ, उसकी जो इंटेंसिटी थी या जो उसका रेडिएशन लेवल था, वो रेडिएशन लेवल जो सेफ लेवल होता है उससे सिक्सटी फोर टाइम्स ज़्यादा था, ठीक है। तो सिक्सटी फोर टाइम्स ज़्यादा जब लेवल था तो हमें उस पे के साथ हम काम नहीं कर पाएंगे, तो हमें उसको नॉर्मल लेवल तक आने का वेट करना पड़ेगा। मान लिया हम सेफ इंटेंसिटी को हम आई नॉट मानते हैं, तो अभी उसकी इंटेंसिटी मान लो ये है सेफ इंटेंसिटी या सेफ उसका रेडिएशन लेवल, उसको अपन ए नॉट मान लेते हैं ना। तो उसका जो रेडिएशन का सेफ लेवल है वो है इतना, और अभी जो यहां पर इन्होंने लेवल यूज किया है सेफ रेडिएशन इतना है, अब जो लेवल इन्होंने यूज किया है वो सेफ से ज्यादा है ना, तो ये रेडिएशन का लेवल। अब क्वेश्चन की कंडीशन क्या गिवन है कि जो ए है वो ए नोट का 64 टाइम्स है, तो इसका मतलब मुझे एक्टिविटी को ए नोट तक आने का वेट करना पड़ेगा ना, है ना। तो उसके लिए अब देखो एक्टिविटी तो किस तरह से एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होती है ना ऐसे, तो यहां पे हमें एक्टिविटी को ए नोट तक आने का वेट करना पड़ेगा, और ए नोट तक आने में उसको कितना टाइम लगेगा पूछा, जबकि इनिशियल उसकी एक्टिविटी कितना है सिक्सटी फोर ए नोट। तो यहां पे एक्टिविटी का जो हमारे पास फॉर्मूला है A equals to है ना। इनिशियल, अब यहाँ इनिशियल खुद 64 है, है ना, तो यहाँ पे एक्टिविटी जब आप लिखेंगे तो ए 64 ए नॉट, ये तो इनिशियल, और मुझे ए नॉट तक आने का वेट करना है, e to the power minus of lambda t, तो ये कैंसिलेशन हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, e to the power lambda t is 64, यानी कि 2 की पावर कितना आ जाएगा ये, फाइव सिक्स, टू की पावर सिक्स, तो लैम्डा टी कितना हो जाएगा यहाँ पर सिक्स एल एन टू, तो ये हो जाएगा T is six L N two by lambda. L N two by lambda क्या होता है, हाफ लाइफ होता है, यानी कि सिक्स हाफ लाइफ जितना टाइम इसको यूज होगा। एक हाफ लाइफ कितनी है बेटा, 18 डेज, तो टोटल टाइम कितना आएगा 108। तो इस केस में जिसको टाइम लगेगा सेफ लेवल तक आने में, that will be 108 days. ये हमारा सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट होता है। ओके बच्चों, नोट करें एक बार यहाँ तक। बच्चों हम आते हैं हमारे सेवन्थ क्वेश्चन पे। इसमें आपको बोला है light of wavelength lambda PH, है ना, पीएच मतलब फोटोन की wavelength, falls on a cathode plate inside the vacuum tube as shown. ये यहाँ पे कैथोड है, इसके ऊपर आपने लाइट इंसिडेंट किया, ठीक है। The work function of cathode is phi and the anode is a wire mesh. अब एनोड जो होता है बेसिकली एक प्लेट होती है, पर यहाँ प्लेट के बजाय हमने एक जाली काम में ले लिया ना, एक वायर मेश काम में ले लिया, है ना। Kept at a distance d from the cathode, तो यहाँ से जो डिस्टेंस है इसकी वो कितनी है बेटा, that distance is D. तो इस केस में डी डिस्टेंस है। The potential difference V is maintained between the electrodes, okay. तो यहाँ V जो है वो पॉजिटिव पोटेंशियल है, पॉजिटिव पोटेंशियल है मतलब ये रोकेगा नहीं इलेक्ट्रॉन्स को, ये बल्कि एक्सेलरेट करेगा, है ना। नेगेटिव पोटेंशियल ध्यान रखना वो स्टॉपिंग पोटेंशियल का काम करता है, यहाँ पे पोटेंशियल तो काइनेटिक एनर्जी को बढ़ाएगा, ठीक है। If the minimum de Broglie wavelength of electrons passing through anode is lambda E, जो इलेक्ट्रॉन्स निकले हैं उनकी डी ब्रोगली वेवलेंथ जो है वो लैम्डा ई है। ध्यान रखना इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली वेवलेंथ कैसे हम निकालते हैं, एच अपॉन पी। पी कैसे निकालोगे, P for momentum, root two K M. इसमें भी जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो क्या होती है, एक्सेलरेटिंग वोल्टेज। तो यहाँ इलेक्ट्रॉन्स का एक्सेलरेटिंग वोल्टेज ये हो जाएगा, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन ये हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन्स की जो एनर्जी होगी, डी ब्रोगली वेवलेंथ होगी, वो इस तरह से वी वोल्टेज डिसाइड करेगा। हम ये बोल सकते हैं वन अपॉन रूट we पे डिपेंडेंसी होगी। Okay, which of the following statements are true. अब यहाँ देखते हैं for large potential difference, potential difference काफी ज्यादा है, यानी कि वर्क फंक्शन से भी काफी ज्यादा डिफरेंस है। अप्रोक्सीमेटली लैम्डा ई जो है वो अप्रोक्सीमेटली आधा होगा, lambda E is approximately half if V is made four times. तो यहाँ पे देखो अगर आप वी को फोर टाइम्स करोगे तो लैम्डा ई तो आधा होना ही है, ये तो मैंने पहले ही आपको फॉर्मूला से प्रूव करवा दिया है ना। तो अप्रोक्सीमेटली हाफ इन्होंने इसलिए एक्चुअली बोला है कि जब आप पोटेंशियल डिफरेंस को फोर टाइम्स करोगे ना, पोटेंशियल डिफरेंस जितना ज्यादा होगा ना, जैसे इलेक्ट्रॉन तो बाहर आ गया, उसके बाद सारा जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, इलेक्ट्रॉन जब बाहर आएंगे तो उनकी काइनेटिक एनर्जी थोड़ी बहुत तो होगी सही वहां पे, है ना, थोड़ी बहुत काइनेटिक एनर्जी पहले से है और उसके बाद आप वी वोल्टेज और एक्सेलरेट करवा रहे हो, तो वोल्टेज तो इक्वल काइनेटिक एनर्जी देगा, पर जो पहले से इलेक्ट्रॉन के पास काइनेटिक एनर्जी है उसमें वेरिएशन है, इसलिए हो सकता है कि जो इलेक्ट्रॉन यहां से निकले उनके पास काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो इसने प्रोवाइड किया उससे तो ज्यादा तो होगी सही, लेकिन वो आपस में थोड़ी बहुत डिफरेंट हो सकती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जब फोटो इलेक्ट्रिक सरफेस से बाहर निकलते हैं, फोटो सेंसिटिव सरफेस से, वो अनइक्वल वैल्यू के साथ निकलते हैं, मतलब एक रेंज होती है पूरी काइनेटिक एनर्जी की। तो फिर भी चलो उस वैल्यू को अपन काफी स्मॉल मान लो और उसके मुकाबले ये डिफरेंस काफी अच्छा खासा है, तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पे अगर आप वोल्टेज को फोर टाइम्स करोगे तो यहाँ पे मोमेंटम जो है वन अपॉन रूट we पे डिपेंड कर रहा है ना, तो इसका मतलब lambda dash upon lambda is V upon V dash, root में ये हो जाएगा V upon four V, this is one by two, so lambda dash is lambda by two, that's it. ये हमारे पास फर्स्ट पोटेंशियल, फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। फिर उसके बाद दूसरा देखते हैं lambda E decrease with increase in phi and lambda PH. देखो लैम्डा पीएच का क्या होगा, एक बार अपन यहाँ पे देख लेते हैं। एनर्जी ऑफ फोटोन जो होता है वो होता है वर्क फंक्शन प्लस, प्लस यहाँ पे आ जाएगा अपने पास काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, ठीक है। ये जब फोटो सेंसिटिव सरफेस से इलेक्ट्रॉन बाहर निकले तब, है ना। अब उस केस में जब आप energy of photon S C by lambda लिखोगे, उसके बाद आप फाई और इसको आप लिखोगे ई इंटू, अब ये काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम जो है वो तो आपका S C by E lambda minus phi से डिसाइड हो जाएगा। ये तो आपकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम की वैल्यू डिसाइड हुई यहाँ से। लेकिन जब इलेक्ट्रॉन एनोड तक पहुंचेगा तब वो जब बाहर निकलेगा तो वो जो एनर्जी है, जब इलेक्ट्रॉन यहाँ एनोड तक पहुंचेगा उसके बाद तो ये वी वोल्टेज डिसाइड कर रहा है ना, तो अगर आप इसको थोड़ा बहुत कम ज्यादा कर भी देते हो तो आपका तो वैसे भी वोल्टेज काफी ज्यादा है, है ना, वोल्टेज काफी ज्यादा है ना यहाँ पे, तो लैम्डा ई को फाई और लैम्डा पीएच को चेंज करने से ज्यादा कोई खास फर्क यहाँ नहीं पड़ेगा। बस इतना ध्यान रखना है कि जो फोटोन है उसकी वेवलेंथ थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो इनका वेरिएशन पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, तो यहाँ कोई ऐसा खास डिक्रीमेंट नहीं होगा। फिर lambda E increase at same rate, again ये भी गलत हो गया कि यहाँ पे लेमडा ई जो है वो नहीं डिपेंड करेगा। Lambda is approximately half if D is double. D को डबल करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम है ना, ये डी डिस्टेंस से इलेक्ट्रिक फील्ड अफेक्ट होता है, पोटेंशियल डिफरेंस तो फिर भी उतना ही है ना। तो जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तक आएगा वो वी वोल्ट से एक्सेलरेट हो रहा है, तो अगेन यहाँ पे भी कोई डिपेंडेंसी नहीं होगी। तो लैम्डा ई जो है वो केवल और केवल इस वोल्टेज पे डिपेंड कर रहा है, बाकी किसी पैरामीटर पे डिपेंड नहीं कर रहा है। ओके बच्चों, तो यहाँ पे अपना ये सेवंथ क्वेश्चन कंप्लीट होता है। बच्चों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो एक एसी सर्किट का क्वेश्चन है। इसमें आपको एल, सी और आर गिवन है। They are connected in series with an AC source, which of the following options correct. Okay, तो सबसे पहले यहाँ पे एक सोर्स गिवन है, यहाँ पे तीनों एलिमेंट गिवन है। सबसे पहले हम इसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। तो रेजोनेंस एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या होगी, one upon root L C. Okay, one upon root L C जब आप यहाँ वैल्यू पुट करेंगे एल की, तो एल कितना है ten to the power minus six henry, C कितना है ten to the power minus six henry, तो that would be ten to the power six hertz, ये radian per second. Okay, basically angular frequency है ना, तो रेडियन पर सेकेंड। तो इस केस में रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आ गया। अब ओमेगा टेन टू पावर सिक्स से ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, है ना, तो क्या होगा? देखो, अगर रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी से ज्यादा फ्रीक्वेंसी करते हैं तो उस केस में हमें पता है कि जो एक्सएल है, एक्सएल काफी ज्यादा बढ़ जाएगा और एक्सी, एक्सी तो है वो ओमेगा पे इन्वर्सली डिपेंड करता है ना, तो एक्सी जो है वो अप्रोक्सीमेटली जीरो की तरफ अप्रोच कर जाएगा। इसकी वजह से सर्किट जो है वो कैपेसिटर के बजाय इंडक्टिव सर्किट हो जाएगा इस केस में, है ना। तो याद रखना, फ्रीक्वेंसी जब बढ़ाते हैं रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होने पर इंडक्टिव सर्किट, ये इंडक्टिव सर्किट या इंडक्टिव नेचर की इसमें आ जाता है। ओके, तो यहाँ पे कौन सा नेचर आएगा इसका, कैपेसिटेंस वाला तो आएगा नहीं, ठीक है, तो ये कैपेसिटर के बजाय इंडक्टर होता तो सही होता। फिर उसका सेकेंड ऑप्शन, ओमेगा अगर ऑलमोस्ट जीरो हो, अगर आप ओमेगा को जीरो कर दोगे तो एक्सएल कितना हो जाएगा इस केस में, जीरो, एंड एक्सी कितना हो जाएगा, एक्सी तो फिर काफी ज्यादा हो जाएगा ना, टेंडिंग टू इनफाइनाइट। तो इस केस में फिर ये क्या काम करेगा, फिर ये कैपेसिटर की तरह काम करेगा, कैपेसिटिव सर्किट। तो ये बोल रहे हैं कि द सिस्टम करंट फ्लोइंग, हाँ बिल्कुल सही बात है, कैप एक्स से अगर इनफाइनाइट हो गया तो एक्स इनफाइनाइट होने से फिर यहाँ z की वैल्यू क्या हो जाएगी, root of R square plus X net square. अगर x infinite हो रहा है तो z भी जो है वो इनफाइनाइट की तरफ अप्रोच करेगा, इसका मतलब i कितना हो जाएगा सर्किट का, जीरो। ठीक है, तो हाई लो फ्रीक्वेंसी पे जो है कैपेसिटर जो है वो पूरा ब्लॉक कर देगा, क्योंकि डीसी करंट को कैपेसिटर ब्लॉक करता है, ठीक है। ऑलमोस्ट जीरो है ना, टेंडिंग टू जीरो, तो सेकेंड ऑप्शन सही हो गया मेरा। फिर उसका third, current will be in phase with voltage omega. देखो ओमेगा जो है यहाँ पर ओमेगा है less than omega R, resonance frequency. Resonance frequency से कम जब होता है तो सर्किट कैपेसिटिव होता है। कैपेसिटिव नेचर जब आएगा तो क्या ये करंट इन फेज होगा, क्या आप बताओ? करंट कभी भी इन फेज नहीं होगा, कैपेसिटिव सर्किट में करंट हमेशा वोल्टेज से लीड करता है, तो ये गलत हो गया। फिर fourth option, frequency at which current will be in phase with voltage is independent of R. तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी जिसपे करंट फेज में होगा वो फ्रीक्वेंसी को ही तो हम रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। तो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी जो कि एफ आर क्या होता है, one upon two pi root of L C. ये जो फ्रीक्वेंसी होगी ये कभी भी डिपेंड नहीं करेगी रेजिस्टेंस की वैल्यू पे, तो मेरा यहाँ फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही बन जाएगा। तो देखें बच्चों अपना कौन सा ऑप्शन सही है, टू और फोर। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें नोट करें। फिर हमारे पास अगला क्वेश्चन आता है नाइन्थ क्वेश्चन। इसमें आपको electron in hydrogen atom undergoes a transition from an orbit with quantum number N I to another quantum number N F, ठीक है, I for initial, F for final, ठीक है। तो ये ट्रांजिशन करता है एन आई से एन एफ में, V I and V F are respective the initial and final energy. अब यहाँ इन्होंने बोला है कि इनिशियल एनर्जी और फाइनल एनर्जी की वैल्यू, ये कौन सी एनर्जी बेटा है, पोटेंशियल एनर्जी है। तो पोटेंशियल एनर्जी जो होगी हमें पता है टोटल एनर्जी से क्या होगी, डबल, ठीक है। अब टोटल एनर्जी आप कैसे निकालते हैं बेटा, ये होता है minus of thirteen point six Z square upon N I square, then two minus of thirteen point six Z square upon N final square. फिर इसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा N final square upon N initial square. अब N final upon N initial, अब यहाँ पे इन्होंने V I by V F की वैल्यू को दिया हुआ है, ये रेशियो इन्होंने कितना दिया है six point two five, that is twenty five by four. इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि एन एफ जो है वो फाइव रहा होगा, भाई स्क्वायर रूट करोगे तो, और एन आई कितना हो जाएगा टू, स्क्वायर रूट करने पे फाइव बाई टू ही तो आएगा। तो यहाँ पे एन एफ की मिनिमम वैल्यू पूछी है, दैट is five. भाई मिनिमम रेशियो तो फाइव बाई टू ही आएगा ना इंटीजर के फॉर्म में, उससे छोटा तो आप लिख ही नहीं सकते इसको, है ना। तो यहाँ पे भाई फाइव बाई टू तो आना ही है मिनिमम रेशियो वाइज, है ना। तो N F upon N I इससे कितना आ जाएगा, Five by two. Five by two के हिसाब से जो एन एफ की मिनिमम वैल्यू है इंटीजर में वो फाइव ही बनेगी और इंटीजर वैल्यू ही पॉसिबल है, है ना। एन कभी भी इंटीजर के अलावा कुछ नहीं होगा। तो नाइन्थ का मेरा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा यहाँ करेक्ट, फिफ्थ ऑप्शन। ओके, कोई कंफ्यूजन इसमें? चलो आते आते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन पे। एक बार नोट करें आप यहाँ तक। बच्चों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ, इसमें आपको बोला हुआ है कि आयोडीन का एक आइसोटॉप ऑफ आयोडीन जिसको आप बीटा डीके होता है और वो आइसोटॉप ऑफ जीनॉन में कन्वर्ट होता है, जिसकी हाफ लाइफ कितनी है, आठ दिन। A small amount of serum labeled with 131 I is injected into the blood of a person. Activity of that amount, है ना, is injected is 2.54 into this. तो यहाँ पे आपने कुछ अमाउंट इंजेक्ट कर दिया बॉडी के अंदर, ठीक है। It is known that injected serum will get distributed uniformly in the blood stream in less than half an hour. तो जो आपने कुछ अमाउंट जो इंजेक्शन के थ्रू डाला वो पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट हो गया। आफ्टर 11.5 आवर्स फिर आपने उसके बाद ढाई एम एल ब्लड का सैंपल निकाला। तो देखो अपन मान लेते हैं टोटल वॉल्यूम we रहा होगा, है ना, और ये जो इनिशियल एक्टिविटी है वो उस पूरे सैंपल की है ना। तो इस पूरे सैंपल की एक्टिविटी कितनी है, ये इनिशियल एक्टिविटी है ए नोट, लेकिन ये ए नोट एक्टिविटी तो इस सीरम के केवल, अ, जो टोटल वॉल्यूम आपने डाला उसकी है बस ये तो, है ना। ये वॉल्यूम जो है वो पूरा डिस्ट्रीब्यूट हो गया, है ना। कितने वॉल्यूम में, ब्लड का वॉल्यूम हम मान लेते हैं we volume मान लेते हैं। तो जो ब्लड का वॉल्यूम है, ब्लड के वॉल्यूम में पूरा ये, अ, डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो इस केस में ए नॉट एक्टिविटी थी पूरे इंजेक्शन के थ्रू आपने जितना भी, अ, आइसोटोप डाला उसकी, वो पूरा we volume में डिस्ट्रीब्यूट हुआ। तो यूनिट वॉल्यूम की एक्टिविटी कितनी आएगी फिर, ए नोट तो पूरे, अ, वॉल्यूम की थी ना, पूरा वॉल्यूम जो आपने सीरम का डाला उसकी एक्टिविटी, वो ब्लड के we volume में डिस्ट्रीब्यूट हुआ। यहाँ वी में किसका वॉल्यूम मान रहा हूं, let, uh, total volume of blood, इसको मैं वी मान लेता हूं, ठीक है। तो we volume में जब जाके वो रेडियो एक्टिव डिस-, अ, अ, डिसॉल्व हुआ होगा, तो we volume में जब वो पूरा रेडियो एक्टिव सब्सटेंस मिला तब जाके उसकी एक्टिविटी ए नोट थी। उसमें से जब आप स्मॉल we sample लेते तो उसकी एक्टिविटी तो केवल इतनी सी आती ना। इसका मतलब जो ढाई एम एल आपने लिया सब्सटेंस, उस ढाई एम एल की इनिशियल एक्टिविटी इतनी थी और बाद में, है ना, तो ये इनिशियल एक्टिविटी हो जाएगी जो हमारे पास सब्सटेंस अपन ने मान लो अपन डालते ही जैसे वो पूरा मिक्स हुआ, मान लो कि हाथों हाथ मिक्स हो गया, उसी टाइम अगर अपन इंजेक्शन से ढाई एम एल निकाल लेते तो उसकी एक्टिविटी इतनी आती। ये जो आपको एक्टिविटी दी गई है वो पूरे के पूरे रेडियो एक्टिव आइसोटोप की दी गई, लेकिन पूरा एक जगह थोड़ी हो तो पूरा डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो यूनिट वॉल्यूम में तो इतना सी एक्टिविटी बचेगी और जो ढाई एम एल ब्लड है उसमें इतनी एक्टिविटी बचेगी। ये टी इक्वल्स टू जीरो की एक्टिविटी है ना।
फिर आफ्टर टाइम, कितना टाइम बेटा, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि one, uh, eleven point five days, sorry eleven point five hours, eleven point five hours के बाद आपने, ठीक है, 11.5 आवर्स के बाद आपने एक सब्सटेंस, अ, यहाँ पे कुछ, अ, इसी सैंपल की जो एक्टिविटी थी वो कितनी रह गई थी, वो रह गई एक्टिविटी ए डैश कितनी आई थी, 115 बेकेरल। ओके, तो आपसे पूछा है कि बताओ ब्लड का वॉल्यूम कितना है। सिंपल सा कंसेप्ट है, हमें फाइनल एक्टिविटी पता है, इनिशियल एक्टिविटी पता है और हमें एक्टिविटी का वेरिएशन पता है किस तरह से होता है। तो चलो एक बार कैलकुलेशन वाला पार्ट कर लेते हैं इसका। तो इस केस में, अब इस केस में जब हम फॉर्मूला यूज करेंगे तो A equals to A naught e to the power minus lambda t, यहाँ डैश यूज कर लेता हूँ, क्योंकि डैश क्यों, क्योंकि मैं पूरे वॉल्यूम, ब्लड का वॉल्यूम नहीं ले रहा हूँ, उसमें से केवल ढाई एम एल ले रहा हूँ बस। तो इनिशियल एक्टिविटी कितनी थी, A naught V by capital V e to the power minus of lambda t is A dash. A dash कितना दिया आपको, ए डैश दिया हुआ आपको one one five. A naught, A naught की वैल्यू जो आपको गिवन है इस क्वेश्चन में वो गिवन है 2.4 10 टू the power 5। तो 2.4 10 टू the power 5 ये इनिशियल एक्टिविटी गिवन है पूरे सैंपल की, उसमें से अपन ने 2.5 एम एल ब्लड लिया हुआ है डिवाइड बाय we और e to the power minus of lambda t. अब यहाँ e to the power minus lambda t, lambda को हम क्या लिखेंगे, L N two by eight, क्योंकि लैम्डा टी हाफ आपको दिया हुआ है 8 डेज, ओके, टी आपको दिया हुआ है 11.5 आवर्स, लैम्डा हो जाएगा L N two by T half, ठीक है, और ये 11.5 आवर्स, तो ये तो यहाँ डेटा पुट करोगे तो e to the power minus lambda t actually बहुत छोटी वैल्यू आएगी, है ना, मतलब ये पावर बहुत छोटी आ जाएगी। लैम्डा कितना आएगा मेरे पास, L N two by T half eight days, days को एटलीस्ट आप घंटे में कन्वर्ट करोगे तो 24 आवर्स, और फिर उसके बाद 11.5 से मल्टीप्लाई भी करोगे, ठीक है। तो सॉल्व करने पे वैल्यू जो है ना वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड से हो जाएगी। हमें पता है कि वैल्यू जो है ना वो काफ़ी छोटी बनेगी, काफ़ी छोटी वैल्यू अगर बनेगी तो उसको आप e to the power x को 1 माइनस एक्स लिख सकते हैं अप्रोक्सीमेशन में। तो इसका मेरे पास जो सॉल्यूशन आएगा फिर वो आएगा L N two into eleven point five eight into twenty four. तो ये वैल्यू सॉल्व करने पे कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू सॉल्व करने पे आएगी one point one minus eight point zero five divide by one ninety two, और ये वैल्यू सॉल्व करने पर आएगी आपके पास पॉइंट नाइन फाइव एट। अब इस वैल्यू को e to the power minus lambda t की जो वैल्यू आपने साइड में सॉल्व की, इसको आप यहाँ पुट कर दें तो one one five two point four ten to the power minus five two point five M L, ठीक है, डिवाइड बाय कैपिटल वी, और e to the power minus lambda t की वैल्यू पॉइंट नाइन फाइव एट। ऑब्वियसली बात है बेटा, यहाँ कैलकुलेशन वाला पार्ट तो है। अब इसके बाद सिंपल से जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद आपको v की वैल्यू यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली फाइव लीटर मिल जाएगी, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। ओके, तो बेसिक कंसेप्ट तो ये था कि जो इंजेक्शन के थ्रू आपने रेडियोएक्टिव सब्सटेंस ब्लड में डाला, वो ऐसा नहीं कि एक जगह जो सैंपल लिया उसमें सारा का सारा मटेरियल है। आप जब ब्लड का ढाई एम एल सैंपल लोगे ना तो उसमें पूरा रेडियोएक्टिव सब्सटेंस नहीं आएगा, वो तो रेशियो वाइज डिस्ट्रीब्यूट हो गया ना। तो ऐसा सोचो कि वी वॉल्यूम में पूरा सैंपल डिस्ट्रीब्यूट हुआ, तो जो सैंपल आपने लिया उसमें तो स्मॉल वी वॉल्यूम उसका मान लो, तो कैपिटल वी में डिस्ट्रीब्यूट हो गया पूरा वो रेडियोएक्टिव सब्सटेंस, तो जो यूनिट वॉल्यूम में एक्टिविटी आएगी वो आएगी ए नॉट अपॉन वी, और आपने वी वॉल्यूम लिया है तो वी वॉल्यूम की activity A naught V upon capital V है ना। इससे फिर आप सॉल्व करें पूरा। ओके बेटा, तो हमारे यहाँ पे ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अच्छा कंसेप्ट है, है ना, तो नोट करें बेटा इसको। बच्चों हमारा नेक्स्ट इलेवंथ क्वेश्चन आता है, इसमें आपको बोला है कि एक फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल है having work function phi naught is illuminated with light of wavelength this. Lambda जो है वो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से कम गिवन है, जो कि रिक्वायर्ड कंडीशन होती भी है। Fastest photo electron has de Broglie wavelength lambda d. सबसे पहले हम देखते हैं बेटा फास्टेस्ट इलेक्ट्रॉन की जो काइनेटिक एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कितना होता है, वो होता है energy of photon minus work function. फिर जब आप lambda d, de Broglie wavelength का फॉर्मूला लिखते हो, आपको क्या लिखना पड़ता है, रूट टू के एम, यही लिखना पड़ता है। काइनेटिक एनर्जी को आप कैसे लिखोगे बेटा यहाँ पर, two energy of photon minus this m. इस केस में अगेन जब आप यहाँ पे वैल्यू डालोगे तो ये आ जाएगा H two H C by lambda minus of phi m. बाकी सब तो चलो कॉन्स्टेंट्स हैं, है ना, तो उसकी तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो H upon root two M को तो चलो मैं बाहर लिख देता हूं, लेकिन इसको मैं लिखूंगा H C by lambda minus of phi to the power minus half. Okay, ये यहाँ पे लैम्डा हो गया।
De Broglie wavelength. Okay, तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ का यहाँ पे मेरे पास एक सिंपल सा फॉर्मूला आ गया। अब इस क्वेश्चन के थ्रू जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करते वक्त इसको ऐसा करते हैं अपन थोड़ा सा दूसरे तरीके से सॉल्व करते हैं। अ, इसको हम इसको यहाँ से आगे ऐसे लिख सकते हैं, अ, two E minus five M is H square upon lambda D square. ठीक है, अब यहाँ पे इसको हम लिखें H C by lambda minus five M H square upon lambda D square. चलो अब एक बार इसको हम आगे सॉल्व करते हैं। तो इस केस में जब आपके पास ये इक्वेशन आती है, आप इसको डिफरेंशिएट करो पूरी इक्वेशन को। तो इसका डिफरेंशिएशन मैं कर रहा हूँ जनरल डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो देखो बाकी सब कांस्टेंट है, केवल लैम्डा और लैम्डा डी ये वेरिएबल क्वांटिटी है ना। तो टू तो कांस्टेंट है, एच सी कांस्टेंट है, लैम्डा का square, uh, minus of lambda square है ना, और डी लैम्डा, ये तो मैंने वन अपॉन लैम्डा का डिफरेंशिएशन किया है ना। फिर उसके बाद फाइव कांस्टेंट है उसका जीरो, और ये एम तो मल्टीपल में चल ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं। इधर से एच स्क्वायर कांस्टेंट हो जाएगा minus two upon lambda D की पावर थ्री और डी लैम्डा डी, ये मेरे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका डिफरेंशिएशन। ओके, अब इससे देखो यहाँ पर हम, अ, वैल्यू अगर सॉल्व करें तो डी लैम्डा हमसे क्या पूछा है, हमसे इन्होंने पूछा है कि डेल्टा लैम्डा अपॉन मतलब डी ब्रॉगली वेवलेंथ का चेंज और फोटोन की वेवलेंथ का चेंज, ये बताओ, इस रेशियो की वैल्यू बतानी। तो डी लैम्डा ई, तो इसको मैं डिवाइड करूंगा तो आ जाएगा लैम्डा डी क्यूब है ना, बाकी तो सब कांस्टेंट्स है ना, अपॉन लैम्डा स्क्वायर। तो फाइनली मेरे पास ये वैल्यू आएगी इस केस में, और ये मेरा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ये मेरा हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट। तो इस केस में देखें आप यहाँ पर, तो इस केस में आपका जो ऑप्शन होगा ये देखो, ये इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ नंबर का ऑप्शन करेक्ट। ओके, तो सिंपल हमें यहाँ पे केवल ये रिलेशन निकालना था डी ब्रॉगली वेवलेंथ और लैम्डा के बीच में, उसको डिफरेंशिएट करना था। ऑब्वियसली बात है, आप अगर फोटोन की वेवलेंथ चेंज करोगे तो वेवलेंथ चेंज करने से एनर्जी ऑफ फोटोन अफेक्ट होगा, तो काइनेटिक एनर्जी अफेक्ट होगी, तो काइनेटिक एनर्जी अफेक्ट होने से डी ब्रॉगली वेवलेंथ भी अफेक्ट होगी। तो हम ये बोल सकते हैं कि जब भी लैम्डा चेंज करेंगे डी ब्रॉगली वेवलेंथ भी चेंज होगी, उसी चेंज को यहाँ रिलेट करवाया गया है। ओके बच्चों, तो ये सॉल्यूशन के लिए आप इसको नोट करें।
ये पूरा सॉल्यूशन इसका। बच्चों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ट्वेल्थ क्वेश्चन। इसमें आपको instantaneous voltage across three terminal marked X Y Z are given by this. तो किसी भी एसी सर्किट में तीन टर्मिनल रहे होंगे, ठीक है, उसके अक्रॉस कुछ एलिमेंट्स रहे होंगे, है ना। तो यहाँ हम केवल एक ब्लॉक बना लेते हैं एलिमेंट की जगह, ताकि, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा एलिमेंट कौन सा वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कुछ टर्मिनल्स मार्क किए हुए हैं, एक्स जो है ये, वाई और जेड, तो तीन टर्मिनल के लिए वोल्टेज डिफरेंस आपको गिवन है यहाँ पे। तो तीन वोल्टेज एक्स वाई जेड, इसमें अब आपको बोला है कि जब आप इन तीनों टर्मिनल, ये एक्स वाई जेड इन एलिमेंट की मार्किंग है, है ना, तो इस तरह से बोला है कि ये जो एलिमेंट्स हमारे पास है इनमें, तो इस एलिमेंट के अक्रॉस आप एक बार वोल्ट मीटर लगाओगे। अब यहाँ पे एक्स का वोल्टेज जो है इसका फेजर अगर आप बनाएं तो एक्स का वोल्टेज इन फेज दिया हुआ है, है ना। तो एक्स एलिमेंट का जो वोल्टेज है that will be this V naught, ठीक है। फिर जो वाई एलिमेंट है उसका वोल्टेज कितना दिया हुआ है, two pi by three phase से आगे है, यानी कि 120 डिग्री से आगे दिया हुआ है, वैल्यू तो उसकी भी we not है। जेड का जो वोल्टेज है वो अगला अगेन 120 आगे दिया हुआ है, फोर पाई बाई थ्री पे we not. अब देखो दो इक्वल वेक्टर अगर 120 के डिफरेंस पे हो तो उनका रिजल्टेंट हमेशा कितना आता है, और वोल्टेज को हम यहाँ वेक्टर क्वांटिटी मानते हैं। एसी में जब हम फेजर डायग्राम बनाते हैं, हम वोल्टेज और करंट को फेजर बनाने का मतलब क्या, हम वेक्टर की तरह ट्रीट करते हैं, इसलिए वेक्टर एडिशन टाइप के रूल हम फॉलो करते हैं। तो इस केस में जब आप एक्स और वाई या वाई और जेड, है ना, ये कौन सा था we x, ये कौन सा था वी वाई, और ये कौन सा है वी जेड। आप किसी भी टर्मिनल के अक्रॉस, किसी भी दो टर्मिनल के अक्रॉस वोल्टेज डिफरेंस जब कैलकुलेट करना चाहोगे तो याद रखना हमेशा आरएमएस वैल्यू कैलकुलेट होती है। अब आरएमएस वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए पहले आपको पीक वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी। अब पीक वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए आपको वहां डिफरेंस देखना होगा। तो डिफरेंस देखो बच्चों, यहाँ पे भी फेज का डिफरेंस कितना है 120, यहाँ पे भी फेज का डिफरेंस कितना है 120, और यहाँ पे भी फेज का डिफरेंस कितना है 120। जब 120 120 का फेज डिफरेंस है तो किसी भी दो टर्मिनल के अक्रॉस वोल्टेज डिफरेंस जब आप निकालोगे तो वो कितना आ जाएगा वी नेट। दो इक्वल वैल्यू का रिजल्टेंट कैसे निकालते हैं हम, टू कॉस 120 बाई टू, ठीक है, तो ये आ जाएगा two V naught one by two, तो we not. तो किसी भी दो टर्मिनल के अक्रॉस जो वोल्टेज डिफरेंस आएगा उसकी पीक वैल्यू तो we not होगी, बट ध्यान रखना जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो तो आरएमएस मेजर होगा। तो इस we not का फिर जो मेजर्ड वैल्यू होगी, मेजर्ड वैल्यू जो होगी वो कौन सी होगी, वो होगी वी नेट का आरएमएस।
अब वी नेट क्या है, we note, उसका आरएमएस कितना हो जाएगा, V naught by two, by root two. तो इसका मतलब यहाँ पे जो आरएमएस वैल्यू चाहे वाई जेड हो, चाहे एक्स वाई हो, चाहे कुछ भी हो, हमेशा वन बाई रूट टू ही होगी। तो ये सही है और ये बाकी दो गलत हो जाएंगे, ठीक है। और ये वैल्यू इस बात पे डिपेंड नहीं करती कि आप कौन से दो टर्मिनल सेलेक्ट करते हो, कोई से भी दो टर्मिनल सेलेक्ट कर लो आपका आंसर वही आएगा, ठीक है, कोई से भी दो, ओके। लेकिन हाँ, आप कोई से भी दो एलिमेंट सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब है ना, ठीक है। तो आपका फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन जो है वो यहाँ करेक्ट है। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? आते हैं हमारे नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में आपको बोला है कि रेडियोएक्टिव डीके में थोरियम जो है वो डीके होता है किसमें, टू थर्टी टू में। जब ये रेडियम डीके, अ, थोरियम डीके होता है एटी टू पीबी टू वन टू में, तो जब थोरियम यहां डीके होगा तो इस केस में क्या होगा बेटा, देखो सबसे पहले थ्री थर्टी टू है ना, सबसे पहले देखो कि मास नंबर में कितना, अ, मास नंबर में कितना चेंज आया। तो डेल्टा ए को जब हम फोर से डिवाइड करते हैं तो आपको नंबर ऑफ अल्फा पार्टिकल मिल जाता है। क्यों? क्योंकि एक अल्फा पार्टिकल से चार का मास नंबर डिक्रीज होता है, मास नंबर में चार का डिक्रीमेंट आता है। तो यहां मास नंबर में कितना डिक्रीमेंट आया देखो आप, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी बाई फोर, मतलब कि फाइव, मतलब अल्फा पार्टिकल तो पांच इमिट हुए ही होंगे, ये तो सही हो गया। इसके बाद जब हम बात करेंगे कि यहां पर जो दूसरा है, इन्होंने पूछा है कि प्रोटॉन में कितना डिक्रीमेंट, अ, कितने यहाँ अल्फा के बाद बीटा कितने निकले होंगे। देखो सबसे पहले थोरियम जब डिक्रीज, अ, डीके होगा, पांच अल्फा अगर आप इमिट करवा दोगे तो उसकी वजह से मान लो कोई एक्स एलिमेंट बन रहा होगा, एक्स एलिमेंट कितना हो जाएगा टू वन टू, लेकिन पांच अल्फा की वजह से, एक अल्फा की वजह से एटॉमिक नंबर में दो का डिक्रीमेंट आता है, पांच की वजह से दस का डिक्रीमेंट आएगा तो एट्टी चला गया। एट्टी के बाद मुझे वापस बनाना है लेड एटी टू पे। अब मास नंबर सेम रखते हुए मुझे एटॉमिक नंबर ये बढ़ाना है। एटॉमिक नंबर बढ़ाने का मतलब मुझे यहाँ पे दो बीटा माइनस पार्टिकल और इमिट करवाने होंगे, तो यहाँ पे दो बीटा माइनस पार्टिकल भी इमिट होंगे, इसकी वजह से बीटा का नंबर कितना हो जाएगा थ्री। तो ये मेरा थर्टीन क्वेश्चन इजीली हो रहा है। ओके, आते हैं हम हमारे नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन पे।
फोर्टीन क्वेश्चन की बात करते हैं। फोटो इलेक्ट्रिक एक्सपेरिमेंट में parallel beam of monochromatic light with power 200 watt is incident on a perfectly absorbing cathode of work function 6.25 electron volt. ठीक है, the frequency of light is just above the threshold frequency, है ना। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट का मतलब थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जस्ट ज्यादा है, मतलब आप जो वर्क फंक्शन है उतना ही आप एनर्जी ऑफ फोटोन भी कंसिडर करें। तो इस केस में एनर्जी ऑफ फोटोन आपको दिया हुआ है, ठीक है, आपको पावर दिया हुआ है। तो पावर को हम कैसे डिफाइन करते हैं, एनर्जी एक फोटोन की into number of photon divide by time. तो एनर्जी एक फोटोन की into number of photon divide by time, यही होता है पावर। तो यहां से फिर आप जब number of photon per unit time जो इमिट होंगे वो जब आप निकालोगे तो वो कितना आएगा आपके पास, वो आएगा power upon energy of photon. अब इन्होंने बोला है कि जितने फोटॉन्स इमिट हुए हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन्स भी निकलेंगे, मतलब क्वांटम एफिशिएंसी को 100% मानना है, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि ये सारे फोटोन की जो इलेक्ट्रॉन्स की जो बीम है, ओके, ये जो इलेक्ट्रॉन जितने भी निकले वो सारे के सारे एक एनोड पे नॉर्मली इंसिडेंट होते हैं और एब्जॉर्ब हो जाते हैं, तो एनोड कितना फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। तो देखो यहां से जो इलेक्ट्रॉन्स इमिट हुए ये सारे इलेक्ट्रॉन्स ऐसे जाएंगे, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ एनोड की एक सरफेस है उस पर जाके हिट करके सारे के सारे एब्जॉर्ब हो जाएंगे, मतलब रिफ्लेक्शन नहीं होगा। कोई भी पार्टिकल अगर हिट करता है और वो वापस एब्जॉर्ब हो जाता है तो उसके मोमेंटम में कितना चेंज आया, एमवी का मोमेंटम था, एब्जॉर्ब होने के बाद जीरो हो गया। इसका मतलब यहाँ पे जब हमें फोर्स कैलकुलेट करना है तो हमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पता होना चाहिए कि पर सेकेंड कितने इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं और एक इलेक्ट्रॉन के मोमेंटम में कितना चेंज आ रहा है, ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। अब एक इलेक्ट्रॉन का मोमेंटम चेंज कैसे निकालेंगे, मोमेंटम जितना है उतना ही चेंज हुआ, तो मोमेंटम को हम कैलकुलेट करते हैं रूट टू के एम से। तो यहाँ पे नंबर ऑफ फोटोन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का नंबर तो फोटोन के नंबर के इक्वल ही है ना, टाइम रूट टू के एम, ओके। अब यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी कौन प्रोवाइड करेगा इलेक्ट्रॉन्स को, देखो पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है, ये 500 वोल्ट का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो फोटोसेंसिटिव मटेरियल से जो electron almost zero kinetic energy से निकल रहे हैं उनको वो एक्सेलरेट करके इतनी एनर्जी प्रोवाइड कर देगा। तो यहां पे अब हम आगे सॉल्व कर लेते हैं इसको। अब इसमें कैलकुलेशन वाला पार्ट बचा है बस। तो देखो यहां पे जब आपको फोर्स कैलकुलेट करना है तो फोर्स के लिए number of photon divide by time into root two K M. Photon कैसे निकालेंगे बेटा, power upon energy of photon Root two K M. Power आपको यहाँ पे कितनी गिवन है, तो इस केस में आपको पावर गिवन है 200 वॉट और एनर्जी ऑफ फोटोन गिवन है वर्क फंक्शन के जस्ट इक्वल ही है, तो ये हो जाएगा 200 डिवाइड बाय 6.25। इलेक्ट्रॉन वोल्टेज को कन्वर्ट करो 1.6 ten to the power minus nineteen. फिर यहाँ रूट टू के एम की बात करनी है तो रूट टू काइनेटिक एनर्जी कितना है 500 electron volt 1.6 ten to the power minus nineteen, then M that is 9.1 ten to the power minus thirty one. अब आप इसको पूरी वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर जो है वो एग्जैक्ट यहाँ पे बनेगा 24 into ten to the power minus four newton. तो इतना यहाँ पे उस सरफेस पे फोर्स लगेगा। ओके बच्चों, तो इजीली आपका आंसर यहाँ बन रहा है, बस ये कि थोड़ा सा कैलकुलेशन वाला पार्ट है और थोड़े से ही कंसेप्ट है इसमें। ओके बेटा, तो ये आपका ये क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है, नोट करें। बच्चों हम बात करते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन की। इसमें हाइड्रोजन लाइक एटम है जिसका एटॉमिक नंबर जेड दिया हुआ है विद सिंगल इलेक्ट्रॉन। इसके इमिशन स्पेक्ट्रम में फोटोन जब इमिट होता है 2 से 1 में, transition is energy seven point seventy four point eight electron volt higher than the photon emitted in 3 to 2। तो यहाँ सिंपल, और आयोनाइजेशन एनर्जी जो है हाइड्रोजन एटम की आपको इतनी दी गई है। तो देखो यहाँ पे सिंपल सा एनर्जी स्टेट्स ड्रॉ करते हैं, 1 2 3। ये बोल रहे हैं कि जब 2 से 1 में ट्रांजिशन होगा तो जो एनर्जी निकलेगी इसको मान लेते हैं E1, और ये 3 से 2 ट्रांजिशन की एनर्जी से ज्यादा है, ज्यादा तो होनी भी है, कितनी ज्यादा है, तो इन्होंने बोल दिया कि E1 जो है वो E2 से 74.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ज्यादा है, ठीक है। और हाइड्रोजन लाइक एटम इसका आपको Z बताना है फिर। चलो बिल्कुल यहाँ पे E1 minus E2 कितना हो जाएगा 74.8 E not. अब E1 आप कैसे लिखोगे, E1 हो जाएगा E naught Z square, 1 मतलब 2 से 1 का ट्रांजिशन, तो 1 square minus of 2 square minus of E naught Z square. फिर आपके पास E2 क्या आ जाएगा, E2 आएगा 1 upon two square minus 1 upon three square, that is 74.8 electron volt. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो E not Z square आप कॉमन लेंगे, ये आ जाएगा one by three by four minus of one by four minus one by nine, that is five by thirty six equals to seventy four point eight. Okay, फिर यहाँ आप ई नॉट की वैल्यू डालेंगे 13.6, okay, Z square, three by four को आप सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी टू बाई थर्टी सिक्स ये सॉल्व करने पर आ जाएगा, इसको माइनस करने के बाद 74.8। ओके, 74.8। अब यहाँ पे केवल आपको कैलकुलेशन वाला पार्ट सॉल्व करना है, 74.8 into thirty six divide by 13.6, into twenty two. Okay बेटा, तो सॉल्व करने पे आपका जो फिफ्टींथ का आंसर बनेगा यहाँ पे इस कैलकुलेशन को सॉल्व करने के बाद दैट will be 9। Okay, तो इस केस में आपका फाइनल आंसर हो जाएगा 9, मतलब इसमें एटॉमिक नंबर जो है वो कितना हो जाएगा 9। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? और 9 जो है इसकी कैलकुलेशन में रूट के अंदर आएगा तो सॉल्व करने पे आ जाएगा 3। बच्चों हम बात करते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन की। सिक्सटीन क्वेश्चन में आपको रेडियोएक्टिव सैंपल दिया हुआ है जिसमें 19 के 40 न्यूक्लियस जो है वो डीके होता है, अ, 20 C A 40 with decay constant this और ऑर्गन के न्यूक्लियस में। तो यहाँ पे एक ही तरह का न्यूक्लियस है जो दो तरह के न्यूक्लियस में साइमल्टेनियसली डीके हो रहा है। मतलब जैसे मान लो इसके 100 एटम रहे होंगे, 100 न्यूक्लियस रहे होंगे, तो कुछ तो बनाएंगे कैल्शियम और कुछ बनाएंगे ऑर्गन, ठीक है। और इनके डीके कांस्टेंट दिया हुआ है, तो नेट डीके कांस्टेंट सबसे पहले आप निकालें। नेट डीके कांस्टेंट क्या हो जाएगा, लैम्डा 1 प्लस लैम्डा 2। तो लैम्डा 1 कितना दिया आपको, 4.5 10 पर माइनस टेन प्लस लैम्डा 2 आपको दिया हुआ है 0.5 10 पर minus ten. On solving these two you will get 5 into ten power minus ten. अब इसके बाद आपको बोला है कि किसी टाइम के बाद यहाँ पे जो नंबर है, if the ratio of sum of stable nucleus to the radioactive this is 99। 99 का मतलब ये है कि शुरुआत में अगर 100 रहे होंगे तो बाद में जो के है वो तो कितना बचा, केवल एक, और बाकी सी ए और ए आर मिला के कितने रहे होंगे, 99। इसका मतलब इनिशियल एन नोट अगर 100 माने तो बाद में टी टाइम बाद ये कितना बचेगा, 1। तो हमारे पास इक्वेशन क्या होती है, N equals to N naught e to the power minus of lambda T. यहाँ 1 रखें, यहाँ 100 रखें, e to the power minus lambda N T. अब आपको यहाँ पे केवल टाइम की वैल्यू बतानी है, सिंपल सी कैलकुलेशन है। तो e to the power lambda T is 100, तो lambda T is L N 100। इसको जब आप आगे सॉल्व करेंगे तो t will be L N 100 means twice of L N 10 divide by lambda. Twice L N 10 की वैल्यू आपको यूज करना है 2.3, तो 2.3 यहाँ पे पुट करें, divide by lambda, that will be 5 into ten power minus, uh, ten. Solve करेंगे इसको तो ये आएगा 4.6 by 5 into ten to the power, uh, 10। फिर आप 10 से 2 इसको कैंसिल आउट करोगे तो ये कितना हो जाएगा, 9.2। तो 9.2 और साथ में जो पावर्स यहाँ पे दी गई है टेन पावर नाइन ईयर्स के टर्म्स में बताना है, तो ये हो जाएगा 9.2 into ten to the power ten, uh, ten power nine, uh, point six five. अच्छा एक टेन अपन ने यूज कर लिया ना इसमें, ठीक है, तो 9 यहाँ पे बच जाएगा फाइनली। तो ये हो जाएगा 9.2 10 पावर 9, तो अपना ऑप्शन यहाँ जो करेक्ट आ जाएगा that will be 9.2 second option. तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, डीके कांस्टेंट का नेट इफेक्टिव डीके कांस्टेंट निकालें और उसके बाद फिर आप यहाँ पे इक्वेशंस जो होती है डीके रेट निकालने की या नंबर ऑफ न्यूक्लियस जो एक्टिव बचेंगे वो निकालने की, उसमें आप वैल्यू पुट करें। Simple value based question note करें बच्चों यहाँ तक। बच्चों 17 क्वेश्चन में हम आते हैं, इसमें free hydrogen atom after absorbing a photon of wavelength this get excited from n equals to 1 to 4। अब एक हाइड्रोजन एटम के लिए 1 और 4 का जो एनर्जी डिफरेंस होता है वो तो इजीली आपको पता ही है। तो हाइड्रोजन एटम में 1 और 4 का जो एनर्जी डिफरेंस होता है वो कितना होता है, 12.75। तो 12.75 का जो एनर्जी डिफरेंस है वो यहाँ पे 1 से 4 के बीच में है। तो आपको यहाँ पे जो फोटोन की वेवलेंथ निकालना है लैम्डा ए, वो आप आसानी से निकाल सकते हैं। कितना हो जाएगा, 12,400 डिवाइड बाय 12.75। इसको सॉल्व करने पे जो आपको वेवलेंथ की वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 972.5, ठीक है। तो ये 972.5 angstrom, this is the wavelength. साथ ही इन्होंने एक रेशियो दिया हुआ है, जे इलेक्ट्रॉन जब वापस 4 से किसी और लेवल में ट्रांजिट करेगा, देखो ये n इक्वल्स टू 4 में आ चुका था, जब वापस ये ट्रांजिट करेगा n किसी mth state में, हमें नहीं पता m कौन सा है, तो वापस ये एक फोटोन इमिट करेगा और उस फोटोन की वेवलेंथ, जो इमिटेड फोटोन है उसकी वेवलेंथ और एब्जॉर्ब फोटोन की वेवलेंथ का रेशियो आपको गिवन है। तो lambda A upon lambda E कितना दिया हुआ है, वन बाई फाइव। तो लैम्डा ई कितना हो जाएगा, five into lambda E, five lambda A मतलब nine seventy two point five. इसको सॉल्व करने पे आपको जो वेवलेंथ मिलेगी वो मिलेगी four eighty eight six two. तो 4862 ऑलमोस्ट ये वेवलेंथ आपको मिलेगी यहाँ पर एंगस्ट्रॉन्ग में। इसको आप नैनोमीटर में कन्वर्ट करोगे तो ये कितना हो जाएगा, 486, अराउंड 486 नैनोमीटर, ठीक है। तो इन्होंने तो ऑप्शन में 418 दिया हुआ है तो ये गलत हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे जब ये वेवलेंथ हमें पता है कि इतनी वेवलेंथ इमिट होगी, तो हम ये भी बता सकते हैं कि वो कौन सी क्वांटम स्टेट में आएगा। तो हमें पता है one upon lambda is R Z square, one upon M square minus one upon four square. भाई 4 से एम में आ रहा है ना वो, तो यहाँ पे कितनी वेवलेंथ इमिट होगी, तो अब यहाँ पे डेटा पुट करेंगे आप, तो one upon four eight six two angstrom, R की वैल्यू आप एंगस्ट्रॉन्ग में 911 डालें, फिर यहाँ one upon m square minus one upon four. जब आप इसको सॉल्व करेंगे, या तो आप ऐसे सॉल्व कर लें या फिर दो इक्वेशन बना लें, एक वन से फोर की बना लें, वहां पे आपको वेवलेंथ जो है वो भी इजीली अवेलेबल है यहाँ से। तो आप इसको जब सॉल्व करेंगे आपको m की वैल्यू मिलेगी टू। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन कौन से ऑर्बिट में ट्रांसफर हुआ, इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसफर हुआ m equals to to में। मतलब ट्रांसफर तो फोर में हुआ था, जब वापस वो जंप करके आ रहा है तो वो फोर से टू में आ रहा है, तो ये m की वैल्यू टू। फिर इसका थर्ड ऑप्शन पढ़ते हैं, the ratio of kinetic energy of electron in the state n equals to m to n equals to one. अब देखो काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर, तो एक बार काइनेटिक एनर्जी का हम फॉर्मूला लिख देते हैं, half m v square, half m v naught z by n, ठीक है। मतलब जैसे जैसे क्वांटम नंबर बढ़ेगा इसकी काइनेटिक एनर्जी जो है वो एन स्क्वायर के हिसाब से कम होती जाएगी, है ना। तो काइनेटिक एनर्जी जो है हम ये बोल सकते हैं is proportional to one upon n square. अब ये बोल रहे हैं एन इक्वल्स टू वन और एन इक्वल्स टू एम में काइनेटिक एनर्जी का रेशियो बताएं, तो के एम और के वन, तो वन के हिसाब से वन का स्क्वायर और एम का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा वन बाई फोर। इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी का रेशियो आएगा वन बाई फोर। यहाँ कितना दिया इन्होंने वन बाई फोर, तो बिल्कुल ठीक है, काइनेटिक एनर्जी का रेशियो मैच कर रहा है, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ मैच कर जाएगा। फिर इसके बाद एक हमें पूछा गया है कि इसमें जो चेंज इन एटम, जैसे यहाँ पे एटम ने एक फोटोन एब्जॉर्ब किया होगा, तो फोटोन जब एब्जॉर्ब हुआ, एक तरह से मान लो कि कोई पार्टिकल आया और उस एटम के साथ चिपक गया, तो जितना मोमेंटम है वो तो कंजर्व होना चाहिए। तो जो पहले केस में फोटोन एब्जॉर्ब करने के बाद जो एटम का मोमेंटम चेंज आएगा वो कितना आएगा, पहले केस में जो फोटोन एब्जॉर्ब करने के बाद मोमेंटम चेंज आएगा वो आएगा फोटोन ऑफ जो इंसिडेंट फोटोन का मोमेंटम उतना ही आएगा। फोटोन का मोमेंटम हम कैसे निकालते हैं, फोटोन का मोमेंटम हो जाएगा ई बाई सी, ई क्या होता है H C by lambda by C, ठीक है, तो एच बाई लैम्डा बोल सकते हैं इसको अपन, तो ये हो जाएगा एच बाई लैम्डा ए, ठीक है। इसको थोड़ा सा अपन आगे चलते हैं, तो यहां पे डेल्टा पी ए आपको बताना है, तो डेल्टा पी ए ये कितना हो जाएगा, जितना फोटोन का मोमेंटम है उतना ही फोटोन का मोमेंटम कितना हो जाएगा, कौन सा वाला, एब्जॉर्ब फोटोन, इसका मोमेंटम हो जाएगा E equals to P C होता है, तो P हो जाएगा E बाई सी, E हो जाएगा H C by lambda A divide by C, so it is H upon lambda A. फिर जब उसने फोटोन वापस ट्रांजिशन के दौरान जब वो अपने नॉर्मल स्टेट की तरफ आ रहा है तब वो वापस एक फोटोन इमिट करेगा, जितना मोमेंटम फोटोन लेके जाएगा उतना ही वापस चेंज किसमें आ जाएगा, एटम के मोमेंटम में। तो बाद में जो चेंज आएगा डेल्टा पी इमिशन के दौरान वो कितना आएगा, जो फोटोन गया उसका मोमेंटम जितना है उतना ही चेंज यहाँ भी आ जाएगा। वो कैसे निकालोगे आप, उस फोटोन की एनर्जी। अब फोटोन की एनर्जी देखो, फोटोन 4 से 2 में आ रहा है, तो 4 से 2 में जब ये आ रहा है तो इसकी एनर्जी यहाँ पे हमें पता है एनर्जी कितना है। अब आप यहाँ पे डायरेक्ट एनर्जी की वैल्यू पुट करके भी इस चीज को सॉल्व करेंगे तो आपको इजीली यहाँ आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे एनर्जी कितनी है इसमें, ये एनर्जी है 12.75 बाई सी, और ये एनर्जी जो यहाँ पे 2 और 4 का डिफरेंस है वो हो जाएगा, ये एनर्जी होती है 3.4 और ये 0.85। तो ये डिफरेंस कितना आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा 2.55 का डिफरेंस। तो डिवाइड बाय 2.55, 2.55 का डिफरेंस जब आप इसको, सॉरी यहाँ तो सी आएगा ना, और ये आएगा 2.55 का डिफरेंस डिवाइड बाय सी। तो यहाँ पे delta P A divide by delta P E 12.75 divide by 2.55, solve करेंगे आप इसको तो ये कितनी बार कटेगा, ये ऑलमोस्ट 5 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा। तो delta P upon delta P is 5 times. देखते हैं हमें ऑप्शंस में क्या गिवन है इसमें। तो यहाँ तो 1/2 दिया है, इसका मतलब ये ऑप्शन गलत हो गया, ये वाला ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, तो अपना बचेगा ये वाला तो ऑप्शन गलत हो गया। फिर 1/5 अगर होता तो अपना आंसर सही होता, लेकिन सॉरी 5 होता तो आंसर सही होता, इन्होंने 1/2 दिया है, तो अपना यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, कोई कंफ्यूजन यहाँ तक? इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक बार आप इसका सॉल्यूशन नोट कर लें बेटा। बच्चों हम बात करते हैं एटीन क्वेश्चन में। यहाँ पर सपोज ए एटम आपको गिवन है, रेडियम मॉलिक्यूल न्यूक्लियस गिवन है जो रेस्ट में है, इसको ग्राउंड स्टेट में है और ये अल्फा डीके से आर्यन का एक न्यूक्लियस बनाता है। तो इस केस में एक बार इक्वेशन हम लिखते हैं, तो red R A eighty eight two two six decay होगा किसमें, R N eighty six two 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 plus alpha two H E four plus कुछ एनर्जी यहाँ निकल जाएगी। लेकिन यहाँ ध्यान रखना है जो एटम है वो एक्साइटेड स्टेट में है, है ना, मतलब इस रिलीज्ड एनर्जी का कुछ पार्ट ही एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, सबसे पहले हम क्यू वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। इसकी क्यू वैल्यू कितनी होगी, क्यू वैल्यू होगा mass initial minus mass of R N plus mass of H E into C square. तो ये हो जाएगा two two six point zero zero five minus two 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 plus four into nine thirty one. इसको जब आप सॉल्व करेंगे बच्चों तो आपको यहाँ पे सॉल्व करने पे जो वैल्यू मिलेगी that will be 4.655।
अब 4.655 में से यहाँ पर इस एनर्जी को कुछ पार्ट तो किसने लिया, इसने ले लिया काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। इसने कितनी एनर्जी चुराई काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, इसने ले ली 4.44 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, और इतनी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इमिट हुई थी। तो इसमें के बाद जो लेस करने के बाद आपके पास एनर्जी बचेगी वो कितनी बचेगी, 4.655 माइनस 4.444। सॉल्व करने पे ये जो एनर्जी आपके पास बचेगी यहाँ पर, और इसमें साथ में आपको एक चीज और देखना है कि जो आप आर एन की काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे, है ना, देखो 4.44 अगर इसकी एनर्जी है, है ना, तो यहाँ पे काइनेटिक, देखो कुछ पार्ट तो एनर्जी का इसने ले लिया होगा, है ना, तो Q में से कुछ एनर्जी तो E वाला पार्ट तो ये लेके चला गया। अब E पार्ट ये लेके चला गया तो Q माइनस E है वही तो बटेगी। तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी जो अल्फा की है और जो काइनेटिक एनर्जी है, अ, आर एन की, वो इनके मास के इनवर्स रेशियो में आएगी, है ना, अपॉन मास ऑफ अल्फा। तो यहाँ पे अल्फा की काइनेटिक एनर्जी है 4.44, आर एन की काइनेटिक एनर्जी हमें नहीं पता, आर एन का मास कितना है 222, अल्फा का मास कितना है 4। इससे जो आर एन की एनर्जी आएगी वो आएगी 0.08 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। मतलब जो यहाँ ये न्यूक्लियस बनेगा वो भी इसमें से कुछ एनर्जी को खींचेगा, तो इसमें से कुछ पार्ट एनर्जी का कौन खा जाएगा, ये काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में ये भी ले लेगा कुछ एनर्जी 0.08 ये। अब देखो इतनी एनर्जी रिलीज हुई थी, अल्फा के पास इतनी काइनेटिक एनर्जी और आर एन के पास भी इतनी काइनेटिक एनर्जी है। तो अब ये जो डिफरेंस है, है ना, अब आप डिफरेंस किसका करोगे, इसको प्लस करो किसमें से, तो एक बार इसका डिफरेंस देखो कैसे लेंगे आप लोग यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर जब आप एनर्जी ऑफ फोटोन निकालोगे, देखो ये जो डिफरेंस आएगा एनर्जी का वो कौन ने एब्जॉर्ब किया, आर एन ने। ये जो एनर्जी एब्जॉर्ब की बाद में वो फोटोन के फॉर्म में बाहर निकाल देगा, तो एनर्जी ऑफ फोटोन क्या हो जाएगा, क्यू वैल्यू में से इन दोनों की काइनेटिक एनर्जी को माइनस कर दो, अल्फा की और आर एन की। तो ये कितनी थी मेरे पास, 4.655 माइनस ऑफ 4.44 प्लस 0.08, ठीक है। तो सॉल्व करने पे ये आएगा 135 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बेसिकली 0.135 आएगा इलेक्-, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो 0.135 सॉल्व होने पे कितना हो जाएगा किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, 135 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये अपना ये 18 क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। ओके बच्चों, नोट करें इसको। बच्चों हम आते हैं हमारे नाइनटीन क्वेश्चन पे। इसमें आपको बोला है perfectly reflecting mirror of mass M. एक मिरर है, इसके ऊपर आप लाइट इंसिडेंट करवा रहे हैं, फोटोन एक सडनली इस पे आते हैं और इसको मोमेंटम ट्रांसफर करते हैं। तो अभी मिरर देखो एक तरह से बिल्कुल रिलैक्स स्टेट में स्प्रिंग है, मतलब ये मिरर की मीन पोजीशन है, ऐसा अपन मान लेते हैं, क्योंकि जहाँ नेट फोर्स जीरो वही मीन पोजीशन होती है। सडनली फोटोन यहाँ स्ट्राइक किए तो फोटोन अपना मोमेंटम स्ट्राइक करके पलट गए, तो जो मोमेंटम चेंज फोटोन का आया उतना ही मिरर का भी आएगा। तो जितना फोटोन में मोमेंटम चेंज हुआ उतना ही मोमेंटम चेंज मिरर को भी तो मिलेगा। अब मिरर तो इनिशियली रुका हुआ था, तो जितना भी उसका मोमेंटम चेंज है सारा का सारा मिरर को फाइनल मोमेंटम के फॉर्म में आ जाएगा। अब मोमेंटम चेंज फोटोन का कैसे निकालोगे? एन तो नंबर ऑफ फोटोन इनटू एक फोटोन का मोमेंटम चेंज, है ना, ये एक्चुअली नेट मोमेंटम चेंज है फोटोन का, ठीक है। मिरर का जो मोमेंटम है वो क्या हो जाएगा? M into mass of mirror into velocity. अब हमें पता है मीन पोजीशन पे जो वेलोसिटी होती है वो मैक्सिमम वेलोसिटी होती है, ठीक है। इसके बाद एन नंबर ऑफ फोटोन, यहाँ पे मोमेंटम चेंज कितना हो जाएगा? एक जो फोटोन था उसका जो मोमेंटम था उसका डबल चेंज होगा, क्यों? क्योंकि ये परफेक्टली रिफ्लेक्ट हो रहे हैं ना यहाँ से, इसलिए। अब एक फोटोन का मोमेंटम कितना होता है? Two H by lambda V max. अब वी मैक्स को हम क्या लिखते हैं? एंगुलर फ्रीक्वेंसी इंटू एम्पलीट्यूड। तो यहां से आप क्या लिखेंगे? N into two H by lambda, this is M, and V max, V max आप कैसे लिखेंगे इसमें? ये हो जाएगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी जिसको इन्होंने ओम से बोला हुआ है, ओके, तो angular frequency into amplitude A, ठीक है। अब यहाँ पे आपको लैम्डा गिवन है, अब इन्होंने कुछ यहाँ पे आपको अप्रोक्सीमेशन के लिए कुछ यहाँ पे डेटा दिया हुआ है, तो एक बार उसको अपन यूज करते हैं। तो इसमें आपको लैम्डा गिवन है और पाई की टर्म्स में वैल्यू गिवन है, ठीक है। तो आपके पास एम्पलीट्यूड पूछा है, है ना, अच्छा एन की वैल्यू पूछी और एम्पलीट्यूड आपको वन माइक्रोमीटर दिया हुआ है, तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक बार देखते हैं अपन, एम ओमेगा ए, फिर इसको लिखेंगे टू एच डिवाइड में और इधर लैम्डा, लैम्डा की वैल्यू डालेंगे आप, तो ए की वैल्यू कितना है टेन पावर माइनस सिक्स, तो ए की वैल्यू डालो पहले तो ten to the power minus six, lambda की वैल्यू कितनी डालेंगे आप, eight pi ten power minus six और उसका टू एच, ठीक है। अब आपको M omega four pi, four pi यहां से कट के आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा M omega फोर पाई और एच। तो m omega four pi h की वैल्यू ये आ गया। अब इसके बाद क्या बचा, m omega four pi h तो इधर चला गया, तो ये बचेगा मेरे पास टेन पावर माइनस ट्वेल्व। तो ये वैल्यू आपको डायरेक्ट टेन पावर ट्वेल्व दिया हुआ है, तो इसको direct use ten power twenty four दिया हुआ है, उतना यूज कर लें, ten to the power minus twelve. Solve करने पे कितना बनेगा, टेन टू the power twelve. तो नंबर ऑफ फोटोन आ रहा है ten to the power twelve, यानी कि one into ten power twelve इसको लिख सकते हैं। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, वन। इजीली सॉल्व हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। तो यहाँ पे सिंपल सा कंसेप्ट क्या है, जैसे एसएचएम में मीन पोजीशन से आप किसी ब्लॉक को हिट करते हो, तो जैसे आपने सारा हिट किया, जो भी मोमेंटम दिया वो उसका मीन पोजीशन का मोमेंटम बन जाता है। वैसे ही यहाँ वो हीटिंग किसने की है, फोटॉन्स ने की है। ओके बेटा, तो ये नोट करें इसको, नाइनटीन्थ क्वेश्चन। बच्चों अगला ट्वेंटीथ क्वेश्चन, इसमें आपको यहाँ पे एक पार्टिकल एम मास का है जो रिवॉल्व कर रहा है सर्कुलर ऑर्बिट में, जिसमें पोटेंशियल एनर्जी आपको गिवन है। इस पोटेंशियल एनर्जी के वैल्यू आपको कितनी गिवन है, इसको मैं यू लिख देता हूँ, जो सिंपल फेमिलियर जो सिंबल है इसका वो है ना, इसको आपको गिवन है। फिर ये energy are calculated using Bohr model. तो यहाँ पे सिंपल आपको एंथ ऑर्बिट के लिए बोर मॉडल लगाना है। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, ज्यादा इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अपन यहाँ पे, अ, वैल्यू जो है उसको सॉल्व करते हैं, तो इजीली अपना आंसर जो है वो बन जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो क्या करेंगे आप, फोर्स निकालेंगे d u by d r करके। तो minus of minus of F, R का डिफरेंशिएशन वन, तो एफ है ना। अब इन्होंने सिंबल एफ यूज किया तो अपन फोर्स के लिए कुछ और एफ स्मॉल वाला यूज कर लेते हैं। तो एफ, अब ये फोर्स जो है वो क्या प्रोवाइड करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो सिंपल यहाँ पे F equals to M V square upon R, इन दोनों को यूज करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन क्या आ जाएगी, M V square upon R is F. ठीक है, ये तो आ गया। दूसरा सिस्टम क्या बनेगा अपने पास, M V R is N H upon two pi. ठीक है, अब यहाँ से दो इक्वेशंस आपके पास है, इन दोनों इक्वेशंस को जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास आर की कुछ वैल्यू आएगी। तो दूसरी इक्वेशन से आप क्या करें, आर की वैल्यू निकालें, N H upon two pi M V. ठीक है, इस आर की वैल्यू को जब आप इक्वेशन वन में पुट, अ, डालेंगे, इसको वन दें, इसको टू दें, तो by one M V square, R की जगह लिखेंगे N H upon two pi M V is F. तो इससे आपके पास आ जाएगा M square V cube is N H F upon two pi. ठीक है, तो ये आपके पास यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी N H upon two pi, M V ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, तो इससे वी कितना आ जाएगा, N H F two pi m square की पावर वन बाई थ्री। ये आपके पास v की वैल्यू आ जाएगी। V की इसी वैल्यू को जब आप वापस पुट करेंगे किसमें, r की इक्वेशन में, तो आपको r की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से। तो एक बार इसी वैल्यू को जब मैं r की इक्वेशन पुट करता हूँ तो r कितना हो जाएगा, n h two pi m की वैल्यू, m की वैल्यू तो m की वैल्यू ही है, और v की value n h f upon two pi m v power one by three. इस पूरी वैल्यू को जब आप सॉल्व करेंगे बच्चों तो आपको सॉल्व करने पे v की वैल्यू मिलेगी, सॉरी r की वैल्यू मिलेगी इस केस में सॉल्व करने के बाद। तो r की वैल्यू यहाँ से सॉल्व करने पे जो आएगी वो हो जाएगी अपने पास, देखते हैं अपन, n एक बार है तो टू बाई थ्री, h एक बार है वन बाई थ्री पावर माइनस करोगे टू बाई थ्री, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बच जाएगा आपके पास f की पावर वन बाई थ्री, ठीक है, एम वी ऊपर जाएगा, एम वी की पावर भी कितना हो जाएगा वन बाई थ्री, फिर यहाँ टू बाई थ्री पावर नीचे बच जाएगी टू पाई में से वन बाई थ्री, तो टू पाई की पावर टू बाई थ्री, ठीक है। अब इसमें से वन बाई थ्री कॉमन लेता हूं तो n square h square m cube v upon f two pi का स्क्वायर, ओके। यहाँ पे आर की वैल्यू जो थी अपन ने एम वी, वी में यहाँ एम स्क्वायर आएगा, N H F upon two pi m square, sorry यहाँ एम स्क्वायर आएगा। तो एम स्क्वायर को जब आप सॉल्व करोगे तो एम की पावर टू बाई थ्री है ना, तो वन बाई थ्री बचेगा यहाँ पे, तो एम की पावर यहाँ पर बचेगा, ये वी ऊपर नहीं जाएगा ना, एन एच, ठीक है, एफ नीचे रहेगा, नहीं ये वी नहीं है, वी हटा दो, ये भी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये वी तो नहीं है यहाँ पर, वी नहीं है, two pi f m square था ना, तो एम स्क्वायर से यहाँ पे देखो एम कितनी बार बचेगा, एम की पावर टू बाई थ्री है, ऊपर जाके टू बाई थ्री में से घटो तो एम नीचे आएगा वन बाई थ्री पावर के साथ, तो एम की पावर वन बाई थ्री। तो यहाँ पे एफ, ये एम यहाँ से हटा देंगे हम, तो यहाँ बच जाएगा एम और ये पावर बचेगी वन बाई थ्री। तो मेरे पास जो आंसर आएगा रेडियस का वो क्या जाएगा इसके, इसमें सॉल्व करने पे रेडियस का जो आंसर आएगा वो आएगा n square h square upon m f two pi square power one by three. तो ये रेडियस का ऑप्शन हो जाएगा। फिर उसके बाद हम बात करते हैं इसमें एनर्जी और आपसे पूछी गई है, तो एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, तो half m v square, half m की वैल्यू क्या हो जाएगा N h f upon two pi m square, one by three का स्क्वायर करोगे तो टू बाई थ्री और साथ में एम भी तो आएगा तो एम बाई टू कर लो। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके जो ऑप्शन है यहाँ पे आपका एनर्जी का ऑप्शन सही बन जाएगा और साथ में आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो भी सही बन जाएगा। एक बार ऑप्शंस देख लेते हैं इसके कौन कौन से हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले बोला कि R proportional to N to the power two by three. देखते हैं आर कितना आ रहा है, बिल्कुल एन की पावर टू बाई थ्री आ रहा है आर में तो, है ना। तो आर एन की पावर टू बाई थ्री पे डिपेंड कर रहा है, वी एन की पावर वन बाई थ्री पे डिपेंड कर रहा है, बिल्कुल सही बात है। तो अपना सेकंड ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सही है। साथ में एनर्जी का फॉर्मूला अगर आप यहाँ से सॉल्व करेंगे तो आपका एनर्जी जो आएगा वो कितना आ जाएगा, इस केस में एनर्जी आएगा थ्री बाई टू। आप इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो आपके पास यहाँ पे आंसर बन जाएगा जो गिवन है वो। ओके, तो ये हमने रेडियस निकाली। इसके बाद हम बात करते हैं एनर्जी की। तो एनर्जी क्या हो जाएगा, kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy कैसे लिखोगे आप, half M V square plus potential energy क्या हो जाएगा, एफ इंटू आर। अब यहाँ वी की वैल्यू यहाँ से उठा के डालें और आर की वैल्यू डालें तो अपने पास ये आ जाएगा M by two N H F two pi M square की पावर टू बाई थ्री, भाई वन बाई थ्री का स्क्वायर करोगे टू बाई थ्री हो गया, प्लस एफ और आर की वैल्यू डालनी है, आर की वैल्यू यहाँ से डाल दें आप, N square H square two pi square M F और इस पूरे की पावर वन बाई थ्री। जब आप इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो आपका आंसर यहाँ जो गिवन है थर्ड ऑप्शन वो बन जाएगा। तो एक बार देख लेते हैं अपने कौन से ऑप्शन यहाँ करेक्ट बन रहे हैं। तो इस केस में, इस केस में जो आपका ऑप्शन बनेगा, एक तो फर्स्ट ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। इन्होंने बोला कि आर एन की पावर वन बाई थ्री पे डिपेंड कर रहा है, कि आर में एन की पावर कितना आ रहा है टू बाई थ्री, तो आर जो है वो एन की पावर टू बाई थ्री पे डिपेंड करेगा और वी एन की पावर वन बाई थ्री पे डिपेंड करेगा, बिल्कुल सही है। सॉल्व करने पे जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपका एनर्जी का थर्ड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। तो फाइनली इसका सेकंड और थर्ड दोनों सही है। ओके बच्चों, नोट करें एक बार इस सॉल्यूशन को, आ, ये इसका सॉल्यूशन। ओके बेटा, बच्चों ट्वेंटी वन क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें एक्सरे ट्यूब में इलेक्ट्रॉन को इमिट किया है from a filament, filament cathode. तो इलेक्ट्रॉन कैथोड से इमिट होते हैं, ठीक है। फिर वो carrying current I hit a target at a distance D from the cathode, target is kept V potential higher, तो जिसको हम बोलते हैं ट्यूब वोल्टेज या x-ray voltage. Then the cathode resulting in emission of continuous and X-ray characteristics X-ray if the filament current I is decreased. देखो फिलामेंट करंट जो होती है ना वो इलेक्ट्रॉन के इमिशन को डिसाइड करती है। आप फिलामेंट करंट घटाओगे तो फिलामेंट में हीटिंग कम होगी तो इलेक्ट्रॉन्स कम आएंगे। इलेक्ट्रॉन्स अगर कम आएंगे तो उस केस में देखो क्या होगा, यहां पर आपने अगर फिलामेंट करंट को डिक्रीज किया है ना तो फिलामेंट करंट को डिक्रीज करने से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम होने से नंबर ऑफ फोटोन कम हो जाते हैं, ठीक है। फोटोन का नंबर जो इमिट होने वाले फोटोन है वो कम होंगे, लेकिन इससे ना तो फोटोन की जो इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन उसकी एनर्जी पे कोई फर्क पड़ता है। एनर्जी पे फर्क डालने के लिए आपने क्या किया, आपने एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल को वी से बढ़ा के टू we कर दिया। एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल जिसको हम एनोड वोल्टेज बोलते हैं, इसको अगर आप बढ़ाओगे तो इससे काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा।
Kinetic energy of electron बढ़ेगा तो इससे जो एनर्जी ऑफ फोटोन है, मैक्सिमम फोटोन जो एनर्जी ऑफ फोटोन मैक्सिमम है वो भी बढ़ेगा। भाई एक्सरे फोटोन अब ज्यादा एनर्जी के निकलेंगे, इसकी वजह से जो कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम की मिनिमम वेवलेंथ होती है वो और कम हो जाएगी, है ना। और डिस्टेंस, डिस्टेंस का कोई इफेक्ट नहीं है भाई, पोटेंशियल तो आपने v से टू we किया तो डिस्टेंस का कोई फर्क वहां पड़ेगा नहीं। अब ऑप्शंस पढ़ते हैं। Cut off wavelength will reduce to half and the wavelength characteristics wavelength remain same. Cut off wavelength मतलब मिनिमम वेवलेंथ। आपने पोटेंशियल डबल किया है तो एनर्जी डबल होगी, ऑब्वियस सी बात है, तो फोटोन की एनर्जी भी डबल होगी, तो लैम्डा हाफ होना ही है, बिल्कुल सही बात बोली है। कट ऑफ वेवलेंथ मतलब जो मिनिमम वेवलेंथ होती है वो, और कैरेक्टरिस्टिक्स वेवलेंथ रिमेन सेम, बिल्कुल सही बात है, वो तो पोटेंशियल जो एनर्जी डिफरेंस होता है लेवल्स का उस पर डिपेंड करती है, है ना। दूसरे में बोला है cut off wavelength as well as characteristics wavelength remain same, गलत। कट ऑफ वेवलेंथ तो चेंज होगी, है ना, क्योंकि वो जो एनोड वोल्टेज होता है वो इसी चीज को डिसाइड करता है कि कट ऑफ वेवलेंथ कितनी होगी। फिर तीसरा, cut off wavelength will reduce to half, intensity of X-ray will decrease. Cut off wavelength जो है वो आधी होगी, बिल्कुल सही बात है। Intensity of all the X-ray will decrease, सही बात है, क्योंकि आपने करंट को आधा किया था, करंट को आधा किया तो इंटेंसिटी डिक्रीज होनी ही है, है ना, क्योंकि जब नंबर ऑफ फोटॉन्स इलेक्ट्रॉन्स ही कम इंसिडेंट हुए तो फोटोन भी कम निकलेंगे। फिर cut off wavelength will become 2 times, ये गलत हो गया, तो आपका यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है बेटा, फर्स्ट और थर्ड दोनों ऑप्शन यहाँ सही है। तो इसी के साथ अपना MODERN PHYSICS वाला पार्ट कंप्लीट होता है। काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आपने देखा 2016 से लेके 20 तक 21 क्वेश्चन पूछे गए, मतलब ऑन एन एवरेज 4 क्वेश्चन इस सेक्शन से पूछे जाते हैं, जो कि काफी इंपॉर्टेंट वेटेज का चैप्टर बन जाता है। तो इसी के साथ आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का यहाँ GuruNEETi जो है वो कंप्लीट होती है। आई होप आपने यहाँ से काफी कंसेप्ट सीखे हैं और ये कंसेप्ट आपको ऑलरेडी आते होंगे, तो आप इसकी और प्रैक्टिस करें और अपनी एडवांस लेवल की प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग बनाएं। ओके बच्चों, thank you, all the best.